सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी। हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya job jaipur से स्वागत करता हूं आपका जेनेटिक्स की दुनिया में। आज हम नाइनटीन्थ नंबर के लेक्चर में हैं और कल हमने सेक्स डिटर्मिनेशन के बारे में थोड़ा सेक्स लिंक्ड करेक्टर के बारे में पढ़ा था, डिटर्मिनेशन अभी नहीं पढ़ा है। और उसमें कोई प्रॉब्लम अगर आपको आ रही हो तो बेटा बता दीजिए मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। सुमन मीना बेटी प्रणाम कर रही है, सभी को एक साथ ही आशीर्वाद दे दिया बेटा, टाइम ज़्यादा खराब नहीं करना है। राजेंद्र जी कड़वाल, सरिता यादव, बीरबल कुमार जी, सुमन मीणा, साक्षी बिटिया, सभी को बहुत सारा आशीर्वाद, बहुत सारी शुभकामनाएं। कल वाले में कोई क्वेश्चन हो कल तक के क्लास में तो बता सकते हैं। मोनिका मीणा, सभी को बेटा खूब आशीर्वाद। क्लियर है? प्रियंका बिटिया कह रही है क्लियर है। मेघना नहीं सर कोई प्रॉब्लम नहीं है। कितने बच्चों ने पढ़ा बेटा जाके एक बार दोबारा देखा या मोटे मोटे इनके नोट्स वगैरह देखे या जो भी आपके पास अवेलेबल मैटर था उसको देखा? कितने बच्चों ने किया संघर्ष? जय राजधानी बेटी, पूजा बिटिया क्लियर है, देखा, समझ में आ गया पूरा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, ज्यादा टाइम खराब नहीं करते हुए। सभी को ढेरों शुभकामनाएं। आज श्रावणी शिवरात्रि भी है, उसकी भी शुभकामनाएं। एनसीईआरटी पढ़ी है बापू, वेरी गुड बेटा। दिव्या बिटिया, और वो थोड़ा लेट हो गए उसमें क्या सुबह अपलोड नहीं हो रहे थे आज, वो था ना थर्मोडायनेमिक्स वो, तो अभी दोबारा बेटा फिर शाम को अभी थोड़ी देर में हो गए, पहले प्रॉब्लम आ रही थी उसकी सुबह से ही, तो थर्मोडायनेमिक्स और केमिकल बॉन्डिंग थोड़ा अपलोड हो गया, सॉरी बोलूंगा लेट के लिए, लेकिन वो टेक्निकल प्रॉब्लम थी, हमारी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी बेटा, हम तो साढ़े नौ बजे डालने की कोशिश में थे। चलिए शुरू कर देते हैं आगे। आज हमारा टॉपिक रहेगा, शुरू कर रहे हैं मतलब पहला टॉपिक पहले चल रहा है, उसमें कोई दिक्कत आपको आ नहीं रही। क्रिस क्रॉस और नॉन क्रिस क्रॉस दोनों आपके समझ में आ चुके हैं, बिल्कुल क्लियर है। और अभी हम पढ़ेंगे सेक्स लिमिटेड करेक्टर्स, ऐसे वाले करेक्टर जो एक प्रकार के लिंग में होते हैं दूसरे प्रकार के लिंग में नहीं होते हैं, उनको बोलते हैं सेक्स लिंक्ड करेक्टर। बहुत ही अच्छा डेफिनेशन बेटा, जैसे नर में होते हैं मादा में नहीं होते, या मादा में होते हैं नर में नहीं होते, ऐसे जो करेक्टर्स होते हैं उनको बोलते हैं सेक्स लिमिटेड करेक्टर। याद हो गया होगा डेफिनेशन, जो एक लिंग में होते हैं दूसरे लिंग में नहीं होते हैं उनको बोलते हैं सेक्स लिंक्ड सेक्स लिमिटेड कैरेक्टर्स या लिंग सीमित लक्षण। याद हो रहा है कुछ? एक लिंग में और दूसरे में नहीं हो, मतलब कोई लक्षण मादा में हो रहा हो, नर में नहीं हो रहा हो। जैसे दाढ़ी मूछ की बात कर लेते हैं, दाढ़ी मूछ बनाने वाली जो जीन होती है वो मादा में पाई जाती है, नर में भी पाई जाती है, दोनों में होती है। लेकिन उसको क्या कंडीशन मिल रही है, टेस्टोस्टेरोन मिल रहा है तो वो अपना करेक्ट दिखा देगी, और जो नहीं नहीं मिल रहा उसको टेस्टोस्टेरोन तो वो करेक्टर नहीं दिखाएगी। तो ऐसे जीन जो एक लिंग में तो उपस्थित होते हैं, दूसरे में लक्षण, सॉरी जीन दोनों में होते हैं, ऐसे लक्षण जो एक प्रकार के लिंग में होते हैं दूसरे प्रकार के लिंग में नहीं होते हैं, जबकि जीन दोनों में ही पाई जाती है। मोबाइल ऐप में जो वीडियो डाले थे वो चल क्यों नहीं रहे बेटा? चल रहे हैं सारे के सारे वीडियो, आपको चलाना नहीं आ रहा होगा, उसको ऐड करना पड़ता है, रेड बटन आता है ऊपर, उसमें ऐड या कंटिन्यू करना पड़ता है, फिर आगे जाके चलता हो। उसकी क्या अलग ट्रेनिंग लेनी पड़ती है मोबाइल ऐप चलाने की, है ना बेटी? उसके ऊपर रेड आ रहा है कंटिन्यू, आप क्या पहले शुरू में खोलते ही चालू करना चाह रहे होंगे, वहां नहीं चलेंगे वो, पहले आपको ऐड करना पड़ेगा अपने आप को उसके अंदर, या कंटिन्यू करना पड़ेगा अगर पहले से ऐड है तो, तब आगे चलता है बेटा वो। ये बच्चों कह रहे हैं जी सर, उसके लिए क्या अलग से ट्रेनिंग होती है, दो घंटे का डिप्लोमा होता है मोबाइल ऐप चलाने का ना, मजाक कर रहा हूँ, आप अगले जो है ना कुछ नहीं उसमें ऐड करना अपने आप को, आगे चलेंगे बेटा। तो भाई समझ में आ गए ऐसे लक्षण जिन मतलब जीन तो नर और मादा दोनों में होती है, लेकिन लक्षण किसी एक में प्रकट होता है, उनको बोलते हैं सेक्स लिमिटेड करेक्टर्स। ठीक है भाई, जैसे द्वितीयक लैंगिक लक्षण, द्वितीयक लैंगिक लक्षण, हाँ अच्छा, इनके जो जीन होते हैं द्वितीयक लैंगिक लक्षण के वो कहां पाए जाएंगे? ये पाए जाएंगे ऑटोसोम के ऊपर। तो आज जो भी पढ़ेंगे ना हम, कल तो किस पे पढ़ रहे थे, एक्स पर वाई पर, मतलब एलोसोम्स के ऊपर। आज हम पढ़ेंगे जो किसके ऊपर है, ऑटोसोम्स, ऑटोसोम्स के ऊपर या कायिक गुणसूत्रों के ऊपर। तो जीन तो कहां मिल रही है इनकी, ऑटोसोम पे मिल रही है। ठीक है, कल वाले नहीं चल रहे, कल वाले चल रहे बेटा, पहले प्रोसेसिंग हो रही होगी, कल आप उस समय चलाया था, प्रोसेसिंग चल रही होगी, अब डल गए बेटा और चल जाएंगे अब कल वाले एजी के, अभी और देख लेंगे, चलो और देख लेंगे बेटा ना, वो प्रोसेसिंग में चल रहा हो काम। तो ये कहां पाए जाएंगे भाई, सेकेंडरी जो करेक्टर्स होते हैं, सेकेंडरी जो सेक्सुअल करेक्टर्स होते हैं, उनकी जीन मिलेगी आपको ऑटोसोम्स के ऊपर। कहां मिलेगी, ऑटोसोम्स के ऊपर। ठीक है, अब इनका लक्षण प्रकट करने का या इनका प्रभाव जो है वो किस पर डिपेंड करता है, लिंग हार्मोन की उपस्थिति या अनुपस्थिति पर। लिंग हार्मोन की उपस्थिति या अनुपस्थिति पर, अगर लिंग हार्मोन उपस्थित है तो ये वाले जो जीन है वो अपने लक्षणों को प्रकट कर देंगे, और लिंग हार्मोन उपस्थित नहीं है तो वो प्रकट नहीं कर पाएंगे। तो क्या मैं ये टॉपिक क्लियर मान लूं आपका, जैसे मैंने दाढ़ी मूछ वाला बताया था, जस्ट आगे वाले स्लाइड के ऊपर वो एग्जांपल दिया हुआ है कि ऐसे लक्षण जो एक प्रकार के लिंग में होते हैं दूसरे प्रकार के लिंग में नहीं होते, उनको बोलते हैं सेक्स लिमिटेड करेक्टर। और सेक्स लिमिटेड करेक्टर का जीन कहाँ पाया जाता है, ऑटोसोम पर पाया जाता है। ठीक है, जीन दोनों मिलेगी, नर और मादा दोनों मिलेगी, लेकिन जीन का प्रभाव किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है भाई, वो डिपेंड कर रहा है लिंग हार्मोन की उपस्थिति या अनुपस्थिति पर, मतलब किसी कंडीशन पर डिपेंड कर रहा है। ठीक है, हाँ प्रोसेसिंग चल रही है बिल्कुल बेटी।
सर डल गए
डल गए बेटा क्रॉस, अब, अब दिखने लग जाएंगे आपको, चालू हो गए। कॉकरोच वाला
कॉकरोच वाला डल गया।
डल गया,
डल गया वो प्रोसेसिंग हो रही है।
कॉकरोच वाले में प्रोसेसिंग हो रही है, बाकी सब चलने लगे। अच्छा, अब लक्षित, ये लक्षिता बेटी लेट आती है, मैंने कुछ भी नहीं बताया, मैं, मैं पढ़ा रहा हूं सेक्स लिमिटेड करेक्टर्स, ऐसे लक्षण जो नर और मादा दोनों में पाए जाते हैं लेकिन प्रकट किसी एक में ही होता है, मतलब जीन दोनों मिलती है लेकिन लक्षण एक में ही प्रकट होता है, उनको सेक्स लिमिटेड करेक्टर कहते हैं। और इन सेक्स लिमिटेड करेक्टर में एक एग्जांपल आया द्वितीयक लैंगिक लक्षण, मतलब सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स। इनकी जीन कहां पाई जाती है? ऑटोसोम के ऊपर या अलिंग गुणसूत्र पर पाई जाती है। अब इनका भाई जीन दोनों में, नर में भी और मादा में भी, लेकिन लक्षण किसमें प्रकट करेगी? जहां उसको मिल गया लिंग हार्मोन। तो लिंग हार्मोन भी कौन सा भाई? टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट स्लाइड पे आप देख सकते हैं, ये वाला देखो, जैसे दाढ़ी मूछ की जीन, दाढ़ी मूछ की जीन नर में भी होती है, मादा में भी होती है, महिला में भी दाढ़ी मूछ की जीन होती है, पुरुष में भी होती है, लेकिन जिसको मिल गया टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन किसमें होता है? नर में ही होता है, तो वहां पर उसका लक्षण प्रकट हो जाता है। महिला में वो टेस्टोस्टेरोन जो है ना नहीं होता है, तो वहां पर दाढ़ी मूछें नहीं आती है, मतलब जीन है लेकिन लक्षण वहां प्रकट नहीं होता है भाई। समझ में आ गया सभी बच्चों को? चलिए और आगे बढ़ जाते हैं। अब लेते हैं लिंग प्रभावित लक्षण, सेक्स इन्फ्लुएंस्ड करेक्टर। ये क्या होते हैं भाई? ये ऐसे वाले जी होते हैं कि कायिक, वही जीन कहां मिलेगी? कायिक गुणसूत्रों पे। जीन किधर मिलेगी बेटा? कायिक गुणसूत्रों पे मिलेगी। अभी पहले वाली भी कहां मिल रही थी? सेक्स लिमिटेड करेक्टर की भी कायिक गुणसूत्रों पर ही मिल रही थी, तो ये भी कायिक गुणसूत्रों पे, वो भी कायिक गुणसूत्रों पे, सही भाई। लेकिन इसका व्यवहार जो है ना बेटा, विषम युग्मजी अवस्था में, मतलब जब भी एक कैपिटल एक स्मॉल वाली कंडीशन होगी तो इसका व्यवहार विषम युग्मजी अवस्था में जब रहेंगे ना, मतलब समयुग्मजी रहेंगे तो फीमेल में और मेल में दोनों में एक जैसा व्यवहार करेंगे, ठीक है भाई। और जैसे विषम युग्मजी होंगे, मतलब एक कैपिटल एक स्मॉल वाला आएगा जीन, तो वहां पर मेल में इसका अलग व्यवहार होगा, मतलब पुरुष में अलग होगा और फीमेल या महिला में अलग होगा। समझ में आ रहा है भाई? ये है सेक्स इन्फ्लुएंस करेक्टर। एक बार मुझे सेक्स लिमिटेड करेक्टर के बारे में बता दे फटाफट, क्या होता है सेक्स लिमिटेड करेक्टर, किसे कहते हैं? थोड़ा तेज कर देता हूं। सेक्स लिमिटेड करेक्टर किसे कहते हैं भाई? जिसका जीन मादा और नर दोनों में होता है, लेकिन वो कंडीशन पर डिपेंड करता है कि कंडीशन सही मिल गई तो लक्षण प्रकट हो जाएगा और कंडीशन नहीं मिली तो प्रकट नहीं होगा, जैसे दाढ़ी मूछ वाला हो गया वो। तो अभी कौन चल रहा है? सेक्स इन्फ्लुएंस करेक्टर या लिंग प्रभावित लक्षण। इसकी भी जीन, उसकी भी जीन कहां थी? कायिक गुणसूत्रों पे। इसकी भी कहां पर है? कायिक गुणसूत्रों पे। लेकिन इसका व्यवहार किस वाले का व्यवहार अलग होगा? हेट्रोजाइगस का अलग होगा, है ना भाई। हेट्रोजाइगस, जैसे ये मान लेते हैं कैपिटल बी कैपिटल बी है, अगर ये कोई लक्षण तो मादा में भी करेगी, नर में भी करेगी, छोटा भी छोटा भी है तो भी दोनों में करेगी, लेकिन जैसे ये कैपिटल और स्मॉल आएगा ना विषम युग्मजी, तो किसी एक में करेगी, किसी एक में नहीं करेगी। इसको बोलते हैं सेक्स इन्फ्लुएंस कैरेक्टर। वैसे नाम ही देखो इसका, सेक्स इन्फ्लुएंस कैरेक्टर, मतलब लिंग का प्रभाव पड़ने वाला है, लिंग से वो प्रभावित होने वाला है, मतलब नर और मादा में अलग अलग लक्षण देने वाला है। जैसे एग्जाम्पल गंजेपन का ले लेते हैं, एग्जाम्पल किसका ले लेते हैं भाई, गंजेपन का। मान लेते कैपिटल बी है, ये गंजेपन की जीन है, मतलब जिसमें कैपिटल बी होगी वो गंजा होगा, ठीक है, और छोटा बी वाला होगा वो गंजा नहीं होगा। अब मुझे आप बताओ, जैसे कोई मेल है, पुरुष, उसके कैपिटल बी कैपिटल बी आ गया, भाई कैपिटल बी तो किसके लिए, गंजेपन के लिए है ही। अब मान लो किसी पुरुष में कैपिटल बी कैपिटल बी आ गया, तो बताओ पुरुष गंजा होगा या नहीं होगा? महेश जी गुर्जर साहब भी आ गए आज, स्वागत है महेश जी का। गंजा होगा, ठीक है, गंगा नहीं बेटा, सुमन बेटी कह रही है गंगा होगा वो, मतलब गंजा, जे लगा दी थी ना लास्ट में, होगा कह दो, चलो सही है, गंजा होगा। चलो यही जीन किसी महिला में आ जाए तो गंजी होगी या नहीं होगी? गंजी होगी या नहीं होगी? हाँ कोई बात नहीं सुमन बेटी, महिला गंजी होगी या नहीं होगी? ऊपर क्लियर नहीं दिख रहा है भाई, दिख रहा है क्लियर, आप उसको थोड़ा सा वो रिजोल्यूशन बढ़ा दो बेटा, मेरे को साफ दिख रहा है शानदार, मैं भी तो देख रहा हूं इसको, आप रिजोल्यूशन बढ़ाओ बेटा, यहां पर वो आ रहा होगा नीचे से एक नहीं होगी, क्यों नहीं होगी भाई? गलत जवाब दे रहे हैं आप, क्यों नहीं होगी? जब मैंने कहा कि समयुग्मजी अवस्था में तो सेम व्यवहार होगा, समयुग्मजी अवस्था में तो इस जीन का व्यवहार सेम होगा, मतलब मेल भी गंजा और फीमेल भी गंजी, इसका मतलब आप समझ नहीं पा रहे, होगी महिला भी होगी इसमें तो, कैपिटल बी कैपिटल बी में तो दोनों ही गंजे होंगे जी, है ना भाई, दोनों ही गंजे होंगे। अब चलो स्मॉल बी स्मॉल बी आ जाए तो बताइए कौन गंजा होगा कौन गंजी नहीं होंगी? छोटा बी छोटा बी आ जाए तो दोनों ही नहीं होंगे। कुसुम बेटी कह रही दोनों ही नहीं होंगे, क्योंकि ये तो प्रभावी नहीं है तो भाई, कैपिटल बी प्रभावी होता है तो अप्रभावी होता है, तो दोनों ही गंजे नहीं होंगे। अब देखो चीटिंग, अब यहां हो रही है बेईमानी, मतलब इसके खिलाफ हम आवाज उठाएंगे, है ना भाई, पुरुष सारे मिलकर आवाज उठाएंगे कि जब ये वाला आ जाए विषम युग्मजी, एक कैपिटल बी एक स्मॉल बी, तो बेचारा पुरुष तो गंजा हो रहा है और महिला गंजी नहीं हो रही है। यहां पर बेईमानी हो रही भाई, ये पुरुषों के साथ बिल्कुल सरेआम धोखा हो रहा है, सरेआम उनकी जो है ना धज्जियां उड़ाई जा रही, चीटिंग हो रही है। यस, मतलब यहां तो हम मान लेते भाई चलो दोनों को बराबर रखा, बेटा बेटी दोनों एक समान, कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर भी दोनों को समान रखा, लेकिन ये जैसे ही विषम युग्मजी आई ना कैपिटल बी और स्मॉल बी, तो क्यों क्यों का तो जवाब यही है ना भाई, ये सेक्स इन्फ्लुएंस कैरेक्टर है, इसका लिंग का प्रभाव पड़ने वाला है। एक जगह वो विषम युग्मजी अवस्था में लिंग पर डिपेंड करता प्रभाव, इसका नाम ही क्या है, सेक्स इन्फ्लुएंस कैरेक्टर, मतलब लिंग का प्रभाव पड़ता है। सरासर अन्याय है, इसके खिलाफ हमें आवाज उठानी चाहिए, मतलब सुप्रीम कोर्ट तक जाना चाहिए। क्या चल रहा है ये? हाँ, हमें तो टकलिया बनाया जा रहा है, नवीन भाई कह रहा है टकलिया, हमें टकलिया बनाया जा रहा है और महिलाओं को नहीं बनाया जा रहा है, यहाँ चीटिंग की जा रही है। ठीक है भाई, तो ऐसे कैरेक्टर जो लिंग पर डिपेंड करते हैं भाई, एक लिंग में अपने लक्षण दिखा रहे हैं, दूसरे में नहीं दिखा रहे विषम युग्मजी अवस्था में, तो वहां पर थोड़ी सी ये वाली जो है ना, इसको बोलते हैं सेक्स इन्फ्लुएंस कैरेक्टर्स। ठीक है, बच्चियों को बड़ा मजा आ रहा है, बोला जी हम तो बच जाएंगे, बापू गंजे हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, ये समझाया हुआ है, देखो आगे देखिए, स्मॉल बी स्मॉल बी तो गंजापन आएगा ही नहीं, मादा में भी नहीं आएगा, नर में भी नहीं आएगा। नर में अगर कैपिटल बी स्मॉल बी आ गया तो देखो गंजापन आ गया, दया आ रही है मुझे नर के ऊपर, और यहां मादा में गंजापन नहीं आया। तो ऐसी जीन जो बेईमानी कर रही भाई, वो क्या कहलाएगी, सेक्स इन्फ्लुएंस्ड कैरेक्टर्स कहलाएंगे। देखो कैपिटल बी कैपिटल दोनों में गंजा आ रहा है, यहां में कोई दिक्कत नहीं, दोनों में आ रहा है, मादा में भी आ रहा है, पुरुष में भी आ रहा है। ठीक है, तो चीटिंग कौन कर रही है, देखो ये रहा कैपिटल बी स्मॉल बी जो जीन होती है वो नर और मादा में पक्षपात करती है। यहां साफ साफ लिखा हो पक्षपात, भाई पॉइंट बन रहा है ना मजबूत, एविडेंस बन रहा है कोर्ट के लिए कि यहां चीटिंग हो रही है। समझ में आ गया भाई सभी को? इसके प्रभाव से नर में गंजापन पाया जाता है जबकि मादा में गंजापन नहीं पाया जाता है। तो सभी बेटियों को बधाई हो। ठीक है भाई, आगे चले। अब आ गया लिंग निर्धारण, अब चलेगा नया टॉपिक आगे बेटा, लिंग निर्धारण, सेक्स डिटर्मिनेशन। कौन सा आ गया भाई? सेक्स डिटर्मिनेशन। आप पढ़ेंगे कैसे कैसे होता है, किसमें कैसे होता है, और इसमें से एक क्वेश्चन आएगा बेटा, इसमें से एक क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में इसी लिंग निर्धारण वाले टॉपिक में से, और ICAR में ज्यादा भी आ सकते हैं। अच्छा अच्छा टॉपिक है। हम्म ठीक है, चलिए उसके बाद चलते हैं लिंग निर्धारण वाले टॉपिक में। तो देखो जीवन की शुरुआती अवस्था में जीन परिवर्तन के द्वारा, मतलब विकास जब हो रहा है उस समय ही लिंग निर्धारण हो जाए उसका, जब उसका डेवलपमेंट हो रहा है उस समय ही लिंग का निर्धारण हो जाए, वो मादा या नर बन जाए, इसी की इसी को बोलते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन। तो डेफिनेशन क्या होगी? जीवन के शुरुआती अवस्था में, है ना भाई, जीवन की शुरुआती अवस्थाओं में जीव में परिवर्तन के द्वारा, मतलब शुरुआती जो परिवर्तन हो रहा है, विकास हो रहा है, उस समय नर या मादा का निर्धारित हो जाना, लिंग का निर्धारित हो जाना, क्या कहलाता है भाई? सेक्स डिटर्मिनेशन कहलाता है। अब लिंग निर्धारण की विधियां अलग अलग होती है भाई साहब। कईयों में ना वातावरण का फर्क पड़ता है, थोड़ी गर्मी ज्यादा हो गई मादा बन जाएगी या नर बन जाएगा, थोड़ी ठंड लग गई तो है ना भाई नर बन जाएगा, मतलब यहां पर वातावरण का भी फर्क पड़ता है। तो कुछ जीवों में वातावरणीय लिंग निर्धारण होता है, कुछ में लिंग गुणसूत्रों की अनुपस्थिति या उपस्थिति होता है भाई, ठीक है।
मतलब लिंग गुणसूत्र से होता है, कुछ में हैप्लॉइड और डिप्लॉइड से भी होता है। तो ये तरीके क्वेश्चन बन रहा है कि लिंग निर्धारण हो सकता है। ऑप्शन नंबर एक, वातावरण के द्वारा हो सकता है, हाँ जी, गर्म ठंडे में अलग हो सकता है, है ना भाई, वो अपनी मादा के पास रह गया, मतलब माँ के पास रह गया तो अलग लिंग बढ़ सकता है, उससे अलग रह गया। ये वातावरण में आते हैं सब, वातावरण में ठंडा गर्म ही नहीं आता बेटा, उसको कैसा माहौल मिला है, जैसे वो अपनी माँ के पास रह गया तो नर बन जाएगा, माँ से दूर रह गया मादा बन जाएगा, माँ के पास में भी रहा दूर भी रहा, ऐसे हो गया तो दोनों के बीच का बन जाएगा, ऐसे होता है उसके अंदर। तो यहाँ वातावरण के द्वारा भी लिंग निर्धारण हो सकता है, या लिंग गुणसूत्र की अनुपस्थिति से हो सकता है, या लिंग गुणसूत्र की उपस्थिति से हो सकता है, या हैप्लॉइड और डिप्लॉइड जानते होंगे आप, हैप्लॉइड कहते हैं एन को, एन, और डिप्लॉइड कहते हैं बेटा टू एन को। तो ये तरीके जिनके द्वारा लिंग निर्धारण हो सकता है, वातावरण से हो सकता है, लिंग गुणसूत्र की अनुपस्थिति से हो सकता है, या फिर लिंग गुणसूत्र की उपस्थिति, सेक्स क्रोमोसोम की उपस्थिति से हो सकता है, या हैप्लॉइड डिप्लॉइड दोनों तरीके से भी हो सकता है। आगे डिटेल पढ़ेंगे इनको। पहले लेते हैं निषेचन के आधार पर लिंग निर्धारण, तो sex determination based on fertilization. अब देखिए इसमें तीन प्रकार हो जाएंगे। सबसे पहला है प्रोगेमिक। देखो प्रो क्या होता है भाई, पहले, प्रो शब्द आ जाओ कहीं भी इसका अर्थ होता है पहले, पूर्व का, है ना भाई, आदिम, पुराना सा, ऐसे होता है बेटा प्रोगेमिक। और गेमिक क्या होता है, गेमिट्स का मिलना, निषेचन। तो इसका नाम ही क्या है, देखो प्रो और गेमिक। गेमिक क्या बताया मैंने आपको, गेमिट्स का फ्यूजन होना, मतलब निषेचन। तो यहां पर अपने आप ही नाम से पता लग गया प्रोगेमिक, यानी कि गेमिक से पहले ही, मतलब निषेचन के पहले ही लिंग निर्धारण हो जाए, उसके लिए टर्म यूज करते हैं प्रोगेमिक। निषेचन से पहले लिंग निर्धारण कहलाता है प्रोगेमिक। प्रोगेमिक इनको ऐसे करो ना यार भाई, प्रो, प्रो यानी क्या होता है, प्रो या प्री यानी, है ना भाई, अर्ली या पहले, है ना भाई, पहले। और गेमिक क्या हो गया बेटा, फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन भी अर्ली हो जाए, मतलब उससे पहले हो जाए तो उसको बोल देंगे प्रोगेमिक। याद हो गया भाई, progamic. What is progamic? Fertilization से पहले ही लिंग का निर्धारण हो जाना, मतलब निषेचन हुआ ही नहीं, उससे पहले ही मादा नर बन गए, निषेचन होने से पहले पहले ही, उसको क्या बोलने वाले हैं, प्रोगेमिक। प्रोगेमिक, प्रोगेमिक, निषेचन से पहले। हो गया भाई याद। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका एग्जाम्पल भी लेते हैं, कहां होता है ऐसा। तो ऐसा होता है एक तो हनी बी में, हनी बी में जो ड्रोन बनता है, जो नर बनता है ना, उसका डिसीजन पहले हो जाता है निषेचन से पहले ही, है ना भाई, निषेचन से पहले होता है ड्रोन। आगे डिटेल पढ़ेंगे इसको बहुत ही जबरदस्त तरीके से, पूरा टेक्निकली सारा समझेंगे। फिलहाल तो ड्रोन या नर जो होता है उसमें लिंग का निर्धारण निषेचन से पहले ही हो जाता है। सिंगेमिक, सिंगेमिक का मतलब हो गया निषेचन के समय। सिंगेमी वर्ड सुना है कभी? सिंगेमी नहीं सुना होगा। देखिए जब फर्टिलाइजर होता है तो जब न्यूक्लियस, स्पर्म का न्यूक्लियस और ओवा का दोनों न्यूक्लियस मिलते हैं ना, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं कैरियोगेमी।
जनरेटर चलाना पड़ेगा दौड़ के, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है बेटा, नेट इश्यू, वो नेट इश्यू नहीं मतलब लाइट इश्यू। हमारे क्या कल शाम से लाइट नहीं आ रही तो जनरेटर चलाते हैं तो बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, कभी कम होता है कभी ज़्यादा होता है। कल शाम से लाइट नहीं आ रही, बड़ी लाइन का तार टूट गया, ऐसे मतलब समाचार आ रहे हैं, तो इसलिए वो चालू तो कर दिया, लेकिन अभी ये लाइट जो है ना कम ज़्यादा होगी, परेशान करेगी। ये देखो हो रही है कुछ यूँ आ रहा है, फ्लक्चुएशन आ रहा है। हम्म, चलो संघर्ष करेंगे, लेकिन शाम तक बता रहे हैं सही हो जाएगी, इसीलिए गर्मी सी लग रही है क्योंकि सब बंद पड़े हैं, एसी वेसी सब बंद। चलिए प्रोगेमिक हो गया, हाँ बिफोर फर्टिलाइजेशन, बिल्कुल सही बात है बेटा, कल्पना बिटिया ने, सुमन बिटिया ने सारा लिख दिया है, ड्रोन बन जाएगा। सिंगेमिक क्या होता है भाई? सिंगेमिक कहते हैं मतलब पूर्ण संलयन, या यूं कहते हो कि पूरा निषेचन होने को। तो देखो सिंगेमिक क्या कहेंगे, निषेचन को ही बोलते हैं सिंगेमिक। तो निषेचन के समय अगर हो रहा है, फर्टिलाइजेशन के टाइम पर हो रहा है, तो उसको बोलेंगे सिंगेमिक। निषेचन से पहले प्रोगेमिक, निषेचन के टाइम सिंगेमिक, निषेचन से पहले प्रोगेमिक, निषेचन के टाइम सिंगेमिक। और ज्यादातर में तभी होता है, हमारे अंदर भी तभी होता है भाई, सारे पौधों में जंतुओं में सिंगेमिक होता है। हमारे टाइम, हमारे कब होता है भाई, एक्स एक्स जो गुणसूत्र उनमें से एक्स अगर वाई के साथ मिल गया, पुरुष वाले वाई के साथ, तो बच्चा बन जाएगा। लेकिन हुआ कब वो? At the time of fertilization. की फर्टिलाइजेशन में फोटो जरूरत नहीं बेटा, इसमें फोटो क्या आएगी, टॉपिक वाइज फोटो, पहले फोटो की जरूरत पड़ी हम डाल दी फोटो, यहां फोटो क्या आएगी बेटा, फोटो वाला कोई है ही नहीं गेम। यहां तो क्या है भाई कि जब निषेचन हो रहा है उस समय अगर लिंग का निर्धारण हो रहा है, सेक्स डिटर्मिनेशन हो रहा है, तो वो सिंगेमिक हो गया बेटा, अधिकांश में ऐसे होता है। फिर लेते हैं एपिगेमिक। एपिगेमिक कब होगा? निषेचन के बाद में। निषेचन हो गया उसके बाद में नर या मादा बन रहे हैं, वो कहलाएगा एपिगेमिक। जैसे हनी बी में मादा का बनना, हनी बी में मादा क्या होती है? टू एन होती है, वो निषेचन के बाद ही बनती है। निषेचन होगा तो मादा बनेगी, निषेचन नहीं हुआ तो नर बनेगा। ऐसे होता है, आगे डिटेल पढ़ेंगे इसको, समझ में आ गया भाई? चलिए और आगे चलते हैं। अब है लिंग निर्धारण की क्रियाविधि, मैकेनिज्म ऑफ सेक्स। ये तीनों टर्म याद हो गए, प्रोगेमिक निषेचन से पहले लिंग निर्धारण, सिंगेमिक निषेचन के टाइम, और एपिगेमिक क्या हो गया, निषेचन के बाद। रॉयल जेली वाली बात में बात करेंगे बेटा, रॉयल जेली से तो रानी और श्रमिक चेंज होंगी, मादा नहीं। रॉयल जेली से मादा फर्क नहीं पड़ता है, मादा को रॉयल जेली मिलने पर वो रानी बन जाती है, नहीं मिलेगी तो श्रमिक बन जाएंगे, ऐसे होता है। वो आगे की बात है, रॉयल जेली वाला टॉपिक आगे आएगा बेटा। वो लिंग निर्धारण नहीं करता है, वो तो रानी और बाकी जो है ना दूसरी मादाएं बनाता है, उनमें डिफरेंट करता है। मादा ही रहेगी, रॉयल जेली खाएगी तो रानी मादा ही रहेगी, नहीं खाएगी तो भी जो बनेगी वो मादा ही रहेगी, ऐसी होंगी, ठीक है।
हम्म जी, इनको शब्द नहीं दिख रहा, मैंने बोल दिया ना बेटा ड्रोन है, ठीक है। वो इसको यहां से हटाने पे जब लिखना होता है ना तो हट जाता है, वो ऐसे होता है। ये कह रहे वो कोई ऊपर आ रहा है नोट तो दिख नहीं रहा, ड्रोन है बेटा, अब देख ले। चलिए अब शुरू करते हैं मैकेनिज्म ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन। सबसे पहला है एलोसोमिक। कोई बच्चा मुझे बताए एलोसोमिक क्या होता है? बोला सर सेक्स क्रोमोसोम, लिंग गुणसूत्रों को बोलते हैं एलोसोम, और लिंग गुणसूत्रों से लिंग निर्धारण हो रहा है तो एलोसोमिक सेक्स डिटर्मिनेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? एलोसोमिक सेक्स डिटर्मिनेशन। अब ये भी दो प्रकार का होता है, आगे बेटा दो कौन कौन सा भाई? एक तो ऑटोसोम्स या कायिक गुणसूत्र, ये कायिक भाई दो, एक तो हो गया एलोसोमिक, दूसरा हो जाएगा ऑटोसोमिक, ऐसे आएंगे तो वापस फिर एक एक को ले लेंगे। सबसे पहले ऑटो, एक तो हो गया एलोसोमिक, एलोसोमिक तो क्या हो गया लिंग गुणसूत्रों के द्वारा। ऑटोसोम्स, ऑटोसोम तो जानते होंगे आप, एलोसोम ऑटोसोम्स। भाई गुणसूत्र कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। हम पढ़ रहे हैं एलोसोमिक मतलब लिंग गुणसूत्र के द्वारा, लेकिन गुणसूत्र कितने प्रकार के होते हैं? दो, ऑटोसोम और एलोसोम। ऑटोसोम और एलोसोम। एलोसोम क्या होते हैं बताइए फटाफट? एलोसोम्स क्या होते हैं बेटा और ऑटोसोम्स क्या होते हैं? ऑटो क्या होते हैं? ऑटोसोम तो हो गए ऑटो, ऑटो। अच्छा एलो बता रहे हैं आप, एलो तो हो गए लिंग गुणसूत्र सेक्स क्रोमोसोम, ऑटो क्या हो गया एलिंग, बिल्कुल सही है। तो हम अब यही कर रहे हैं, गुणसूत्र दो प्रकार के होते हैं, पहला आ गया ऑटोसोम। ऑटोसोम किसे कहेंगे? ऑटोसोम कहेंगे एलिंग को। तो ये क्या करते हैं? ये केवल कायिक लक्षणों का नियंत्रण करते हैं, इनका लिंग निर्धारण से कोई वास्ता नहीं होता, ये लिंग निर्धारण में भाग ही नहीं लेते। तो ये लिंग गुणसूत्र के अलावा जितने भी गुणसूत्र होते हैं वो सारे क्या कहलाते हैं? ऑटोसोम। भाई बॉडी के जो करेक्टर है उनका, उनके लिए जिम्मेदार होते हैं, बॉडी के करेक्टर के लिए जिम्मेदार होते हैं, कायिक लक्षणों के लिए जिम्मेदार होते हैं, लेकिन लिंग निर्धारण से इनका कोई वास्ता नहीं होता, इसलिए इनको बोलते हैं कायिक गुणसूत्र, या और क्या बोलेंगे? एलिंग। और क्या बोल सकते हैं इनको? एलिंग गुणसूत्र। तो ऑटोसोम, ऑटोसोम होते हैं एलिंग गुणसूत्र, एसेक्सुअल क्रोमोसोम। दूसरा ले लो एलोसोम। एलोसोम कह दो इनको, या इनको हेट्रोसोम भी बोलते हैं भाई, हिट्रोसोम या हेट्रोसोम, या फिर हिंदी में बोलते हैं लिंग गुणसूत्र, या फिर इंग्लिश में उनको सेक्स क्रोमोसोम, एक ही बात है। लिंग गुणसूत्र ही एलोसोम, लिंग गुणसूत्र ही हेट्रोसोम, लिंग गुणसूत्र ही एलोसोम, लिंग गुणसूत्र ही हेट्रोसोम। और ये एलोसोम और हेट्रोसोम वर्ड देने वाले वैज्ञानिक थे मोंटगोमरी। नोट डाउन बेटा, लिख लेना इसको, मोंटगोमरी। एलोसोम या लिंग गुणसूत्र नाम देने वाले, हेट्रोसोम नाम देने वाले कौन थे भाई? वो थे मोंटगोमरी। मोंटगोमरी पाकिस्तान नहीं, साहिवाल का शायद उद्गम स्थल है।
मोंटगोमरी। एलोसोम नाम दिया मोंटगोमरी, हेट्रोसोम नाम दिया, एलोसोम और हेट्रोसोम नाम किसने दिया भाई? मोंटगोमरी। याद हो गए? एक बार याद दोबारा बता रहा हूं मैं, ये आपके ऑटोसोम्स होते हैं या अलिंग गुणसूत्र कहते हैं इनको, या कायिक गुणसूत्र कहते हैं। इनका लिंग निर्धारण से कोई मतलब नहीं है, ये केवल कायिक लक्षणों का ही नियंत्रण करते हैं। लेकिन एलोसोम्स कौन से होंगे या लिंग गुणसूत्र कौन से होंगे? हेट्रोसोम्स, जो लिंग निर्धारण में भाग लेते हैं। और ये टर्म किसने दिया था भाई? ये टर्म दिया था मोंटगोमरी ने। ठीक है, आगे चलते हैं। इनकी खोज, सेक्स क्रोमोसोम की खोज की थी, वो की थी मैकलंग ने। मैकलंग, मैकलंग बोलते हैं इनको, मैकलंग। सेक्स क्रोमोसोम की डिस्कवरी, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ऑटोसोम और ये तो एलोसोम ना, ये तो होएगा मोंटगोमरी, लेकिन ये पूछे भाई ऑटोसोम एलोसोम दोनों सब देने वाले कौन थे, तो वहां पर नाम आएगा मैकलंग। क्या नाम आएगा भाई? मैकलंग, एमसी कलंग, इस तरह से बोलते हैं। Yes, sex chromosome McClung, McClung, allosome Montgomery, heterosome Montgomery. ठीक है, दो क्वेश्चन हो गए बेटा। अब एक्स गुणसूत्रों की खोज, अब आप कहोगे सर जब आप बता चुके हो एलोसोम, तो एलोसोम तो भैया एक्स वाई दोनों भी होते हैं ना, वो तो शब्द दिया था उन्होंने वैसे भी। और ये आ गया एक्स क्रोमोसोम की खोज, ये की थी हैंकिंग ने। Henking, Henking X chromosome, Henking, Henking X chromosome. Henking ने क्या दे दिया भाई? एक्स क्रोमोसोम को डिस्कवर कर लिया। फिर आए दो वैज्ञानिक, इस, इनके बारे में पहले बात कर चुके हैं, विल्सन और स्टीवेंस। हम विल्सन की पहले भी बात कर चुके हैं कि मैंने आपको कहा था कि आनुवंशिकता का गुणसूत्रीय सिद्धांत आ जाए, मतलब क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस आ जाए, तब तो सटन और बावेरी करना है, किसी को याद होगा। और जब लिंग निर्धारण का गुणसूत्र सिद्धांत आ जाए, मतलब chromosome theory of sex determination आ जाए, तो मैंने आपको कहा था कि विल्सन याद करना है। तो किस वैज्ञानिक ने क्रोमोसोमल थ्योरी मतलब गुणसूत्र सिद्धांत, किस किस वाला, लिंग निर्धारण वाला, वो किसने दिया था? विल्सन और स्टीवेंस। विल्सन और स्टीवेंस, विल्सन और स्टीवेंस। हाँ, chromosomal theory of inheritance Sutton Boveri और chromosomal theory of sex determination वो हो गया भाई विल्सन और स्टीवेंस, विल्सन और स्टीवेंस। चलिए दोनों याद हो गया आपको अलग अलग। Chromosomal theory of sex determination, लिंग निर्धारण का गुणसूत्र सिद्धांत विल्सन स्टीवेंस, और लिंग निर्धारण का वो आनुवंशिकता गुणसूत्र सिद्धांत सटन और बोवेरी।
सही है, करेक्ट है बेटा। अब चलते हैं लिंग निर्धारण के प्रकार पे, कैसे कैसे लिंग निर्धारण होते हैं, और ये वाला टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो अब चालू हो रहा है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक्स एक्स और एक्स वाई प्रकार का लिंग निर्धारण, और इसको दूसरा प्रकार, इसका नाम होता है लाइगियस। एक्स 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 वाई ये लाइगियस प्रकार का भी कहलाता है। इसमें क्या हो जाएगा, एक्स एक्स जो है ना वो मादा हो जाएगी, एक्स वाई नर भी हो जाएगा, उल्टा भी होगा, उसको आगे लेंगे हम। कौन सा वाला आ गया, एक्स एक्स, मतलब क्या चल रहा है अब, अब चल रहा है types of the sex determination, types of sex determination, कितने प्रकार का होता है लिंग निर्धारण। और पहला कौन सा आ गया, एक्स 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 वाई प्रकार का, या फिर इनको बोलते हैं लाइगियस प्रकार का। ये वाला जो देखने वाले वैज्ञानिक थे वो विल्सन और उनके साथ था वही स्टीवेंस, इन्होंने देखा था बेटा। किसमें देखा था, एक पौधा होता है मिल्क वीड बग, सॉरी एक बीटल होती है, इंसेक्ट होता है मिल्क वीड बग, लाइगियस, उसका नाम ही क्या होता है, लाइगियस। बस लाइगियस में देखने के कारण इसका नाम क्या पड़ गया, एक्स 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 वाई या लाइगियस प्रकार का। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए भाई कि सबसे पहले X X X Y type का या लाइगियस प्रकार का किसने देखा, विल्सन और स्टीवेंस ने देखा। किसमें देखा, milk weed bug. Milk weed bug एक कीड़ा आता है जो आग के ऊपर रहता है, आंकड़ा पर, है ना, मिल्क वीड बग बोलते हैं उसको। मतलब कई कई खरपतवार में जहां दूध सा निकलता है ना बेटा, उनके ऊपर रहता है वो, आंख में भी रहता है, कई सारे खरपतवार में रहता है, उसके अंदर देखा गया था इसको। देखा किसने था, विल्सन ने। क्या देखा था, ये वाला sex determination X X X Y प्रकार का या लाइगियस प्रकार का। किसने देखा था, विल्सन और स्टीवेंस ने। किसमें देखा था, मिल्क वीड बग या लाइगियस, इसको क्या बोलते हैं, लाइगियस बोलते हैं, इसमें देखा था। क्लियर है भाई, चलिए आगे लेते हैं। अब इसके भी दो प्रकार हो जाएंगे भाई। इसमें कभी कभी होता है एक्स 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 मादा जैसे अपने अंदर हो रहा है, और एक्स वाई होता है नर, लेकिन कभी कभी इसका उल्टा भी होगा। मैंने कहा ना आपको, एक्स एक्स क्या हो गया, मादा। अब सोचिए एक एक्स एक्स है, ठीक है, और दूसरा मान लेते इधर एक्स वाई है। यहां पर गेमिट बनाने बेटा, कितने प्रकार गेमिट बनेंगे बताइए, गेमिट, टाइप्स ऑफ गेमिट एक ही प्रकार के बनेंगे। कितने प्रकार के बनेंगे, एक ही प्रकार के। इसका मतलब गेमिट क्या बन रहे, एक जैसे ही बन रहे। प्रकार का मतलब चाहे भले ही आप दो बना दो, लेकिन प्रकार क्या रहेगा, एक। तो गेमिट ही तो क्या होते हैं, युग्म गेमिट हो गए ना भाई, गेमिट एक ही प्रकार के बनेंगे, एक्स प्रकार की, चाहे आप दो बनाओ तो भी एक्स प्रकार के बनेंगे। इसका मतलब जो फीमेल होती है वो एक ही प्रकार के गेमिट बनाती है, मतलब उसके गेमिट दोनों जो बनेंगे या चार बनेंगे एक बनेंगे, वो सारे क्या बनेंगे, सेम। तो यहां पर मादा क्या कहलाएगी फिर, जब गेमिट सेम हो गए, सेम के लिए वर्ड क्या यूज करते हैं, होमो।
तो यहां पर फीमेल क्या होगी, होमोगेमेटिक, क्योंकि जो गेमेट बनेंगे आप एक बनाओ, एक ही प्रकार के बनेंगे, चाहे दो बनेंगे तो भी एक ही प्रकार के बनेंगे, मतलब समान बनेंगे, इसलिए फीमेल क्या होती है यहां पर, होमोगेमेटिक। लेकिन नर के बनाओ, एक्स वाई के बनाओ गेमेट, इसके भी दो बनेंगे, मतलब इसके भी दो बना लो, कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग पृथक्करण से बनते हैं ना भाई, सेग्रीगेशन से बनते हैं गेमेट, तो इसके दो बना लो, एक एक्स बन जाएगा दूसरा वाई, लेकिन वो क्या है बेटा, दोनों अलग अलग है, एक गेमेट एक्स वाला है दूसरा वाई वाला है, तो मेल क्या हो गया यहां पर, मेल हो गया हेट्रोगेमेटिक और फीमेल क्या हो गई, होमोगेमेटिक। समझ में आ रहा है भाई? आप पढ़ रहे हैं एक्स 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 वाई प्रकार का, जिसको लाइगेस कहते हैं। इसकी खोज की थी स्टीवेंस और विल्सन ने, या विल्सन और स्टीवेंस ने की थी मिल्क वीड बग पर, जिसको लाइगेस भी कहते हैं। और इसके दो प्रकार है, कभी ऐसा होता है कि एक्स एक्स मादा होती है, एक्स वाई नर होता है, हमारे अंदर ऐसा ही होता है, लेकिन कभी कभी इसका उल्टा भी होता है बेटा। तो देखो यहां पर गेमेट्स, यहां पर देखिए टू ए लिखा हुआ है, A for autosome, A for बेटा ऑटोसोम, अलिंग गुणसूत्र, तो इनका तो कोई मतलब ही नहीं है, ये तो क्या होते हैं, ये तो लिंग निर्धारण में भाग ही नहीं लेते। तो यहां पर ऑटोसोम लिख दिया, लेकिन ये है मादा के, एक्स एक्स मादा है, गेमिट बनाएगी ये वाले, ऑटोसोम ऑटोसोम रह जाएगा वैसा का वैसा ही भाई, टू ए है तो ये भी क्या होगा, पृथक होकर आधे आधे हो जाएंगे, और जो एक्स एक्स था ना वो दोनों एक्स एक्स अलग आ जाएंगे, लेकिन गेमिट देखो सेम आ रहे हैं, ये गेमिट बना ऑटोसोम प्लस एक्स, ये बना ऑटोसोम प्लस एक्स, तो इसका मतलब गेमिट दोनों क्या हो गए, सेम हो गए। अब ये मत करना कि सर ए कहां से आया, ये तो आता ही है, ए नहीं आता है। जैसे अपन लिंग निर्धारण आपने कभी छठी सातवीं पढ़ा होगा, व्हाइट पेज निकाल बेटा, छठी सातवीं पढ़ा होगा आपने, जैसे मनुष्य की बात करें अपन, तो अपन यूं नहीं करते चौवालीस प्लस एक्स वाई, ये क्या होता है नर, क्रॉस चौवालीस प्लस प्लस एक्स एक्स, ये कौन होगी मादा। तो अपन लिख रहे हैं ना यहां पर चौवालीस, फिर यहां पर गेमेट्स बनाते हैं अपन, गेमेट्स कैसे बनाएंगे पृथक्करण से, तो आधे आधे हो जाते हैं, कितने कितने बनते हैं इनके, ये बनते हैं बाईस प्लस, है ना भाई, बाईस प्लस एक्स एक, और दूसरा बाईस प्लस वाई, ये दूसरा। तो ये बाईस क्या है ऑटोसोम, बाईस क्या होते हैं भाई ऑटोसोम, क्या होते हैं बेटा बाईस ऑटोसोम, तो अपन लिखते हैं ना ऑटोसोम। इधर क्या होगा, इधर आप चाहो तो दो बना लो, आप चाहो तो अगर आपको जेनेटिक्स बहुत अच्छी आती है तो आप एक बना सकते हैं सीधा ही। क्या बनेगा बताओ, बाईस प्लस एक्स, भाई दूसरा कहां गया, भाई दूसरा भी यही बनेगा। तो जब सेम गेमेट हो तो हम एक ही प्रकार के ले लेते हैं, एक ही ले लेते हैं ना। अब उसको जिसके साथ जो मिल गया, मनुष्य में पढ़ते हैं अपन ऐसा, जैसे मान लो ये हो गया तो चौवालीस, ये कौन है सब गेमेट्स, आप दो भी बना सकते हो, बुक्स में आपको दो ही मिलेंगे, हालांकि प्रकार दोनों का क्या है बेटा एक ही होता है, दो भी बना सकते हो। तभी तो मादा क्या होती है होमोगेमेटिक होती है, नर अलग अलग बनाते हैं इसलिए हेटेरोगेमेटिक होता है। तो अगर ये इसके साथ मिल गया तो चौवालीस प्लस एक्स एक्स, बताओ क्या होगी, बच्ची होंगी, फीमेल होंगी।
फीमेल। अगर ये वाला इसके साथ मिल गया तो वही चवालीस प्लस एक्स एक्स, दोनों एक्स एक्स होंगे ना भाई, तो ये भी क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी। अगर ये वाले मिल गए तो चवालीस प्लस एक्स वाई, ये क्या हो जाएगा, मेल। और ये वाला अगर लास्ट वाले के साथ मिल गया तो वही चवालीस प्लस एक्स वाई, ये भी क्या हो जाएगा, मेल। तो क्या संभावना हो गई, दो मेल की संभावना होती है, दो ही फीमेल की, यानी कि एक अनुपात एक। ऐसे ये पढ़ा होगा ना आपने, इसलिए हम लिखते हैं बेटा ऐसे। ये हम क्या करते हैं, पहले ऑटोसोम लिखते हैं। अब ऑटोसोम के नंबर क्या है वो अलग अलग जीव में अलग अलग होते हैं, इसलिए हमने डायरेक्टली वहां पर वर्ड ही क्या यूज कर लिया, टू ए, मतलब डिप्लॉइड ऑटोसोम करते हैं ना भाई। मैं आपको ये समझा रहा हूं कि ऑटोसोम लिखते हैं बेटा ऐसे, समझ में आ गई होगी बात। वापस चलते हैं पहले वाले पे, ये समझ में आ गया, यस। तो ये वाला हो गया देखो फीमेल, ये ऑटोसोम लिख रहे हैं हम यहां पर। ऑटोसोम क्या हो गए भाई, ऑटोसोम हो गए एलिंग गुणसूत्र, एलिंग। और मादा के एक्स एक्स हो गए तो गेमिट क्या बन जाएंगे, जैसे भी थोड़ी देर पहले बना रहे थे ना, क्या बना रहे थे, तेईस प्लस एक्स, तेईस प्लस एक्स, तो तेईस को आए थे ऑटोसोम थे, तो A plus X, A plus X दोनों ही सेम ही गेमिट बन रहे हैं, युग्मक सेम बन रहे हैं, इसका मतलब होमोगेमेटिक हो गया भाई। होमो मादा क्या होगी, होमोगेमेटिक। नेक्स्ट पे ले लेते हैं, नर के बारे में देख लेते हैं, नर कैसे गेमिट बना रहा है। तो यहां पर देखो, यहां पर नर क्या है, अलग अलग प्रकार के बनाएगा। देखो ये वही ऑटोसोम जिसको अपन चौवालीस लिख रहे हैं मनुष्य में, किसी और में बीस भी लिख सकते हैं। और ये एक्स वाई नर है तो गेमिट क्या बनाएगा, A plus X A plus Y, दोनों गेमिट अलग अलग है क्योंकि एक ए प्लस एक्स है, दूसरा ए प्लस वाई है। इसका मतलब मेल क्या होता है, हेट्रोगेमेटिक होता है। लिखा है यहां पर देखो, मेल क्या होता है भाई, हेट्रोगेमेटिक होता है, मतलब विषम युग्मजी होता है, विषम, विषम युग्मकी, नॉट युग्मजी, विषम युग्मकी, क्योंकि युग्मक बना रहा है ना अलग अलग, विषम युग्मकी होता है हेट्रो। ठीक है भाई, चलिए अब देखो नर में क्या है, नर में ये क्या बनाएगा, इससे क्या बनने वाला है, मेल या फीमेल? ऊपर वाले से क्या बनने वाला है, ए प्लस एक्स से। फटाफट फटाफट लिखिए, एम लिखिए या एफ लिखिए। ऊपर वाले गेमिट ए प्लस एक्स से क्या बनेगा भाई, एफ बनेगा फीमेल, वेरी गुड। और नीचे वाले ए प्लस वाई से क्या बनेगा भाई, मेल बनेगा, वेरी गुड। चलिए अब ये है तो गेमिट ही ना भाई, है तो क्या ये गेमिट, ये भी गेमिट है और ये भी कौन है भाई, गेमिट है। ये किस, ये क्या बनाएगा आगे चल के, ये बनाएगा फीमेल, नहीं भाई है तो गेमिट ही। और मेल के गेमिट को क्या बोलते हैं, male gamete is called, male gamete is called, जवाब दे उसका आगे क्या आएगा, नर युग्मक कहलाता ही, मेल गेमिट इज कॉल्ड।
एंडोस्पर्म। ये बेटी कहां से वर्ड लिया है endosperm? Male gamete is called, भाई रुक क्यों गए? एंड्रोइसियम, शुक्राणु। देखो कितना सही लिखा है इसने, आरती यादव ने लिखा है शुक्राणु। अरे भाई नर युग्मक शुक्राणु कहलाता है, स्पर्म कहलाता है। इतना टाइम लगता है कि बेटा? Male gamete is called sperm, female gamete is called ova. नर युग्मक शुक्राणु कहलाता है, मादा युग्मक अंडाणु कहलाता है। इसका मतलब दोनों ही क्या है, ये ये दोनों क्या है बेटा? शुक्राणु है, क्योंकि दोनों ही नर के युग्मक है। दोनों ही कौन से वाले युग्मक भाई? नर के युग्मक, इसलिए दोनों ही क्या है? शुक्राणु है, स्पर्म है, बिल्कुल स्पर्म है। इससे पहले अपने मादा वाला पढ़े थे, वो क्या थे? दोनों ओवा थे, अंडाणु थे, ओ वी ए ओवा या O V U M ovum. हाँ भाई मादा में क्या थे वो पहले जो पढ़े थे वो अंडाणु थे, यस ओवम थे या ओवा थे। और ये क्या है? शुक्राणु है, क्योंकि नर युग्मक शुक्राणु कहलाता है मनुष्य में तो, ठीक है। लेकिन ये आगे चले क्या बनाने वाला है? बच्ची, मतलब फीमेल। ये क्या बनाने वाला है? मेल। तो इसको जो बोलते हैं ना, इस, इस शुक्राणु को, इस स्पर्म को बोलते हैं, जो फीमेल बनाता है उसको बोलते हैं गाइनोस्पर्म। शुक्राणु है लेकिन आगे चल के गाइनो बनाएगा। गाइनो मैंने कल भी कहा था फीमेल के लिए वर्ड आता है बेटा। जैसे गाइनोलॉजिस्ट, जो महिलाओं की डॉक्टर होती है, महिलाओं की डिजीजेज की डॉक्टर होती है, उनके लिए वर्ड यूज करते हैं, या महिला रोग विशेषज्ञ, उनके लिए गाइनोलॉजिस्ट वर्ड यूज करते हैं। तो ये वाली आगे चल के बच्ची बनाने वाला ये शुक्राणु, इसलिए इस शुक्राणु का नाम ही क्या हो जाएगा? गाइनोस्पर्म। और ये क्या बनाएगा? ये बच्चा बनाएगा, मेल बनाएगा। और मेल के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं? Andro, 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 andro for male. तो ये ये वाला स्पर्म क्या कहलाएगा? एंड्रोस्पर्म। गाइनो फॉर फीमेल, इसलिए गाइनोस्पर्म। ये वाला स्पर्म क्या कहलाएगा? गाइनोस्पर्म, क्योंकि आगे चल के गाइनो बनाने वाला है। ये वाला क्या कहलाएगा? एंड्रोस्पर्म, क्योंकि आगे चल के क्या कहलाएगा, क्या बनाएगा भाई? ये एंड्रो बनाने वाला, मतलब नर बनाने वाला, पुरुष बनाने वाला है। क्लियर है भाई? तो इसका मतलब मेल हमेशा दो प्रकार के स्पर्म बनाता है, एक नर बनाने वाला, एक मादा बनाने वाला। नर बनाने वाला स्पर्म क्या कहलाएगा? एंड्रोस्पर्म। और मादा बनाएगा जो बच्ची बनेगी जिससे, वो क्या कहलाएगा? गाइनोस्पर्म। तो देखो नर में एक्स गुणसूत्र युक्त जो गेमिट होता है, इसमें एक्स होता है, वो कहलाता है गाइनोस्पर्म। ये गाइनोस्पर्म भाई। और वाई गुणसूत्र युक्त होता है उसको बोलते हैं एंड्रोस्पर्म। तो ये क्या हो गया? एंड्रोस्पर्म। Is it clear? आगे बढ़ जाऊं?
आगे बढ़ जाओ भाई, पवन मीना जी ने कह दिया भाई बढ़ जाओ जी आप तो। चलिए thank you बेटा सभी का। अब लेते इसके आगे वाला और वो उसका उल्टा हो जाएगा। अभी एग्जाम्पल, सॉरी इसके एग्जाम्पल है, किस किस में ऐसा होता है कि एक्स एक्स मादा होती है और एक्स वाई नर होता है। एक तो मानव में, मानव, ड्रोसोफिला और पौधों की बात करें, देखो मनुष्य और ड्रोसोफिला ये तो हो गए एनिमल्स एग्जाम्पल में, और ये आ गए प्लांट्स। दो प्लांट्स के नाम बताओ जहां पर एक्स एक्स मादा होती है और एक्स वाई जो है ना वो नर होता है, या एक्स वाले जो स्पर्म है वो ओवा है वो मादा उत्पन्न करती है और एक्स वाई वाले स्पर्म जो है ना नर उत्पन्न करता है। तो एक प्ला, दो प्लांट आएंगे, कोक्सीनिया और मिलेंड्रियम, कोक्सीनिया और मिलेंड्रियम। वन शर्मा जी क्या रिपीट करूं मेरे समझ में नहीं यार, रिपीट करो तो सिंपल पड़ा है बिल्कुल ही। और ये एग्जाम्पल इसको याद करना है भाई, एक्स एक्स अगर मादा है, एक्स वाई नर है, तो वो कहां कहां ऐसा मिलने वाला है, वो मनुष्य मिलने वाला है, ड्रोसोफिला मिलने वाला है। तो फिर पौधों में कहां कहां मिलने वाला है, दो प्लांट्स में मिलता है, एक लिंगी दो पौधे होते हैं, कोक्सीनिया और मिलेंड्रियम। ये सारे एग्जाम्पल में मादा एक्स एक्स होती है इन सभी में और नर एक्स वाई होता है, कोक्सीनिया और मिलेंड्रियम। स्पेलिंग लिखी हुई है ना बेटा, लिख लिखे तो सही लिख दो। हम्म, मनोज नैनावत बेटा के कहां आया इसके अंदर, स्पेलिंग दिख रही है ना बेटा बोर्ड के ऊपर, उसको करेक्ट लिखा करो, देख के ही लिखा करो, सामने तो पढ़िए ताकि आपकी स्पेलिंग सुधरे बेटा, नहीं तो फिर आप हमेशा ऐसे स्पेलिंग्स को लिखते रहोगे। वंश भाई क्या समझ में नहीं आया, सिंपल पढ़ा यार, कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक्स एक्स नर होता, मादा होती है, एक्स वाई नर होता है, ऐसा इनके अंदर होता है बस। और मादा जो होती है वो एक्स एक्स वाले गेमिट बनाती है, यानी कि उसके गेमिट दोनों युग्मक सेम होते हैं। नर जो होता है उसमें एक्स वाला और वाई वाला दो प्रकार के गेमिट बनते हैं। तो मादा क्या हो गई, होमोगेमेटिक, नर क्या हो गया, हेटेरोगेमेटिक। फिर जो नर है उसके भी एक तो एक्स वाला और एक वाई वाला दो गेमिट है, वो एक्स वाला आगे चल के बच्ची बनाएगा तो गाइनोस्पर्म हो गया वो वाला, और दूसरा जो शुक्राणु है जो एक्स वाई वाला है वो एंड्रो बनाएगा, मतलब पुरुष बनाएगा, तो एंड्रोस्पर्म हो गया। ठीक है, चलिए अब इसका उल्टा लेते हैं। देखिए आप दुनिया में कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक्स वाई मादा हो जाए कहीं ना कहीं, उसके एग्जाम्पल अलग आएंगे। एक्स वाई मादा हो सकती है, अब ये मत करना सर सिर पकड़ने की इच्छा हो रही है मेरी, तो एक्स वाई मादा कैसे हो सकती है, होती है ना, अभी बताएंगे आपको किस किस में होती है। ठीक है भाई, एक्स वाई मादा मतलब उल्टा, आदमी वाला उल्टा, या एक्स एक्स नर मतलब उल्टा, लेकिन ज्यादा उनको एक्स वाई एक्स एक्स नहीं यूज करके वर्ड वहां यूज करते हैं जे डब्ल्यू, जेड डब्ल्यू किसके लिए, मादा के लिए, मतलब इसके लिए यहां जेड कर लिया, वाई के लिए डब्ल्यू कर लिया। ठीक है भाई, और यहां जेड एक्स के लिए जेड ही कर रहे हैं तो नर क्या हो जाएगा, जेड जेड, तो दोनों ही वर्ड यूज करते हैं।
दोनों ही दोनों ही आ सकते हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि जेड डब्ल्यू व जेड जेड प्रकार का जो लिंग निर्धारण है वो किसमें पाया जाता है, इस तरह से आ सकता है। या इनमें से मादा का होगा, जेड डब्ल्यू या जेड जेड में से प्रकार के लिंग निर्धारण में से नर होगा, तो आप क्या बोलेंगे फिर जेड जेड, या फिर बोलेंगे उसको, या अगर ये ऑप्शन में आ रहा तो एक्स एक्स, मतलब सेम। प्रियंका चौधरी बेटी करी कैसे? अब ये तो मैं आपसे कहूं कि मनुष्य में एक्स एक्स मादा कैसे, मनुष्य में एक्स एक्स मादा कैसे बेटा, एक्स वाई नर कैसे? हालांकि इसका जवाब है कि वाई जो होता है ना, वाई वाई जो होता है वो एक जीन, एक मतलब कारक उत्पन्न करता है, इसको बोलते हैं टीडीए फैक्टर। कल बात हुई थी TDA factor, testis determining factor, मतलब वो ऐसा कारक एसआरवाई जीन निकालता है। एसआरवाई जीन जो है ना वो टीडीए फैक्टर बनाती है, जिससे टेस्टिस बन जाती है और वो नर बन जाता है, जिसमें वाई आता है ना, वाई वो वाला नर बन जाता है। लेकिन यहां उल्टा भी हो सकता है। उल्टा कैसे भाई, कि एक्स एक्स नर है और एक्स वाई मादा है, तो ऐसा किस किस में होता है ये बात करेंगे। इस प्रकार का लिंग निर्धारण में देखो मादा क्या हो गई, मादा होगी जेड डब्ल्यू। जेड डब्ल्यू की जगह और क्या ले सकते हैं भाई, एक्स वाई, एक ही बात है बेटा, जेड डब्ल्यू और एक्स वाई एक ही बात है। तो यहां पर देखो मादा अलग अलग है। मादा कैसी है बेटा, मादा आपकी बार हेट्रोगेमेटिक है, जबकि हमारे केस में मादा क्या थी, होमोगेमेटिक थी, उसके दोनों सेम थे एक्स एक्स। यहां पर मादा क्या है बेटा, हेट्रोगेमेटिक है, तो दो ऑटोसोम आ गए, वो तो ले ही लेते अपन, आ ही रहे ना भाई। और मादा क्या होगी, जेड डब्ल्यू, जो विषम देखो हेट्रोगेमेटिक होती है, जबकि हमारे मादा कैसी थी भाई, मनुष्य में मादा कैसी होती है, होमोगेमेटिक, क्योंकि उसके पास दोनों ही सेम क्रोमोसोम होते हैं, लिंग गुणसूत्र सेम होते हैं एक्स एक्स ही। जबकि यहां पर क्या हो रहा है, मादा उल्टा करी, मादा हेट्रोगेमेटिक है इसमें। ये क्वेश्चन आया हुआ बेटा JET में तीन चार चार साल पहले, तीन या चार साल पुराने पेपर में देखना, तीन चार पांच साल पहले ऐसे कैसे क्वेश्चन आया था कि पक्षियों में मादा का जीनोटाइप होता है या मादा में गेमेट्स बनते हैं, ऐसा क्वेश्चन था, इसलिए अच्छी तरह याद कर लेना इसको, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी आया हुआ है। तो यहां पर मादा क्या है बेटा, मादा हेट्रोगेमेटिक है, क्योंकि गेमेट अलग अलग बनाएगी भाई, ए प्लस जेड और ए प्लस डब्ल्यू दोनों अलग अलग बनेंगे। जबकि नर क्या है यहां पर, नर यहां पर उल्टा काम कर रहा है। नर कैसा बेटा, होमोगेमेटिक है, उसके गेमेट क्या बनेंगे, उसके तो एक ही बनेंगे, A plus Z A plus Z, ये बनेंगे ना, या फिर बोल दो X A plus X A plus X. याद समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, गेमेट बनवाते हैं इनसे। ले भैया अगला गेमेट बनवा लो, एक बार वापस ले, गेमेट बना लो बेटा। जैसे इनमें क्या होगा, मेल। चलिए मेल का फटाफट बताइए क्या जीनोटाइप आएगा।
लक्षिता कह रही है सर रिपीट। चलिए एक तो देखो ऐसे हुआ है भाई, पूरा ही दोबारा रिपीट कर रहा हूं मैं। ये हम पढ़ क्या रहे हैं पहले तो मैं आपको बता दूं, हम पढ़ रहे हैं एक्स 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 वाई प्रकार का लिंग निर्धारण, एक्स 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 वाई प्रकार का लिंग निर्धारण। यह इसका दूसरा नाम होता है लाइगियस प्रकार का, लाइगियस प्रकार का होता है, क्योंकि इसकी जो खोज हुई थी वो लाइगियस बग में हुई थी, मिल्कवीड बग में हुई थी, विल्सन और स्टीवेंस ने की थी, इसलिए इसको बोलते हैं क्या है भाई, लाइगियस प्रकार का ही बोलते हैं। अब इसके दो प्रकार हो गए, दो कौन कौन से हो गए भाई? एक तो ये हो सकता है कि नर एक्स वाई हो और मादा एक्स एक्स हो, इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे एक्स एक्स मादा एक्स वाई नर प्रकार का, यूं बोल देंगे इसको, ठीक है भाई। अब इसके गेमेट बनाएंगे तो मादा क्या बनाएगी, वो नर क्या बनाएगा, नर बनाएगा बेटा, जिसके जैसे मान लो इसके पहले अपने ऑटोसोम भी लगा देते हैं तो two A plus X Y हो जाएगा वो, तो क्या बना देगी नर, क्या बना देगा ए प्लस एक्स और ए प्लस वाई। क्या सेम है ये? ना, सेम नहीं है, दोनों अलग अलग है। तो यहां नर क्या हो गया, हेट्रोगेमेटिक हो गया। नर क्या हो गया भाई, हेट्रोगेमेटिक हो गया। मुकेश खोवाल साहब धन्यवाद, शुभकामनाएं आपको, बहुत सारा आशीर्वाद, अच्छा करे बेटा आप। अब आगे मादा, मादा भी आप वही मान लो भाई टू ए ऑटोसोम तो होते ही सबके, एलिंग अपन लिखते हैं चौवालीस प्लस एक्स वाई ऐसे, तो इसके गेमेट बनाओ मादा के, तो मादा क्या बनेंगे ए प्लस, नहीं मादा के तो सेम बनेंगे ना ऐसे एक्स एक्स है, ए प्लस एक्स और दूसरा ए प्लस एक्स। बताओ दोनों सेम है क्या? सेम है, तो मादा क्या हो गई या होमोगेमेटिक हो गई। ये ऐसा हो सकता है एक तो, एक इसका उल्टा भी हो सकता है। उल्टा कैसे? जहां अपने नर एक्स, एक्स वाई है ना, दूसरे कुछ जीवों में एक्स वाई मादा हो सकती है। अब देखो यहां पर क्या होगा, इसको बोलेंगे एक्स वाई मादा। अब एक्स वाई का दूसरा नाम होता है, एक्स वाई का ही दूसरा नाम होता है जेड डब्ल्यू। ये एक्स को यहां जेड भी कह देते हैं, वाई को डब्ल्यू कहते हैं, ऐसे होता है। तो एक्स वाई मादा हो सकती है, जबकि अपने क्या था एक्स वाई, हमारे एक्स वाई नर था, एक्स वाई हमारे क्या था भाई, नर था। और दूसरा, दूसरा देखो एक्स एक्स नर, एक्स एक्स को बोल रहे हैं जेड बोल रहे हैं ना एक्स को, तो इसको दूसरा नाम क्या होता है जेड जेड नर। अब इनके पहले क्या लगाते हैं, ऑटोसोम लिख देते हैं। अब इसके गेमेट बनाओ, ये क्या है भाई, इसको पूरा लिखेंगे तो ऑटोसोम लगाएंगे तो ये वाला हो जाएगा या ये वाला हो जाएगा, ठीक है भाई। आप इनमें से अब ज्यादा कौन सा लेते हैं, ये जेड डब्ल्यू वर्ड ज्यादा यूज करते हैं, मैंने कहा था आपको जेड डब्ल्यू वर्ड ज्यादा यूज करते हैं भाई। अब बनाओ इसके गेमेट बनाओ, जेड क्या बनेगा, ए प्लस जेड, और दूसरा क्या बन गया, ए प्लस डब्ल्यू। अब ये मत करना कि सर ए कहां से आया, ये तो होता ही है ना ऑटोसोम, एलिंग गुणसूत्र होते हैं चौवालीस जैसे अपने अंदर होते हैं वैसे के वैसे। अब बताओ यहां मादा, अपने तो मादा कैसी थी भाई, अपने तो मादा एक जैसे गेमेट बना रही थी, तो मादा क्या थी यहां, होमोगेमेटिक थी। मादा क्या थी भाई, होमोगेमेटिक थी। लेकिन ये वाली जो कंडीशन है यहां पर मादा देखो जेड और डब्ल्यू अलग अलग बना रही, तो यहां पर मादा क्या हो गई, हेट्रोगेमेटिक, हेट्रोगेमेटिक। जबकि नर क्या है देखो, नर के पास तो दोनों ही सेम है, चाहे आप एक्स एक्स लिख दो चाहे डब्ल्यू डब्ल्यू लिख दो, तो प्लस टू ए लगा दो इनके, टू ए प्लस जेड, तो ये क्या बनाएगा, ए प्लस जेड और ए प्लस जेड, या A plus X, A plus X, एक ही बात है। तो यहां पर नर क्या हो गया, देखो नर एक जैसे बना रहा है तो नर क्या हो गया, होमोगेमेटिक, मतलब एक जैसे गेमेट बना रहा है तो होमोगेमेटिक हो गया। जबकि हमारे नर क्या था मनुष्य के अंदर, हेट्रोगेमेटिक था। अब समझ में नहीं आया तो फिर आएगा भी नहीं, इतना होने के बाद में भी कोई जरूरी नहीं, और पूछ सकते हो, नहीं आया तो। अब किसको आ गया बढ़िया क्लियर तरीके से। अब ये जैसे अभी आया, किस किस में होता है ऐसा, ड्रोसोफिला में होता है, मनुष्य में होता है, दो प्लांट भी आए थे, एक तो कॉक्सिनेला और दूसरा मिलेंड्रियम आ गया। अब इस वाले के एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये किसमें होता है जो उल्टा होता है, आगे बेटा एग्जाम्पल ले लेते हैं। इस प्रकार का लिंग देखो कहां कहां होता है, एक तो पक्षियों में, ये पक्षियों वाला क्वेश्चन आया था जेट के अंदर कि पक्षियों में मादा होती है होमोगेमेटिक या हेट्रोगेमेटिक, बताओ देखिए पक्षियों में बर्ड्स में क्या होगा, मादा क्या होगी, बर्ड्स में मादा क्या होगी, होमोगेमेटिक होगी या हेट्रोगेमेटिक होगी, मादा होगी हेट्रोगेमेटिक, बिल्कुल करेक्ट है। जबकि हमारे अंदर मादा क्या थी, होमोगेमेटिक थी, एक जैसी गेमेट बना रही थी। वेरी गुड बेटा। इसके अलावा दूसरा मछलियों में फिशेज, यहां पर भी हमारे से उल्टा हो गया, यहां पर भी मादा क्या है, हेट्रोगेमेटिक है, जबकि हमारे क्या थी, होमोगेमेटिक थी। और सरीसृपों में रेप्टाइल्स में, है ना भाई, रेप्टाइल्स वगैरह में इनमें मिलता है ऐसा। तो ये तीन एग्जाम्पल याद करेंगे, कैसे याद करेंगे, पक्षियों में उल्टा, मतलब हमसे उल्टा, हमारे जो था उससे उल्टा, हमारे एक्स एक्स मादा थी, इनके एक्स एक्स नर है, हमारे एक्स वाई नर था, इनके एक्स वाई मादा है। अब एक्स की जगह जेड ले लेते हैं, वाई की जगह हाँ एक्स की जगह जेड, वाई की जगह डब्ल्यू भी ले सकते हैं। समझ में आ गया भाई, ऐसे। अब पौधों की बात करें, जैसे उधर पौधे आए थे ना दो, कॉक्सिनिया और मिलेंड्रियम, तो यहां पर भी एक प्लांट आता है बेटा जिसके अंदर उल्टा होता है, और वो है Fragaria elatior, Fragaria elatior, Fragaria elatior, Fragaria elatior, Fragaria elatior, Fragaria elatior.
तो इनमें से क्वेश्चन आ सकता है दोनों में से, एग्जाम्पल सहित याद करने बेटा, और लिख के याद कर लेना, ठीक है भाई। आगे बढ़ जाऊं, ठीक है। तो ये आपका कौन सा वाला पूरा हो गया, एक्स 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 वाई या लाइगेस प्रकार के दो प्रकार पूरे हो चुके बेटा, दो प्रकार पूरे हो चुके हैं। अभी तो एक्स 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 वाई वाला पूरा हो गया ना, जिसमें कभी एक्स एक्स मादा हो सकती है तो कभी नर भी हो सकता है, किसी में किसी में एक्स वाई नर भी हो सकता है, किसी में मादा हो सकती है, दोनों पूरे हो गए भाई। अब एक और होता है देखो एक्स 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 वाई के अलावा, अब ये सेकंड किसका आया है, ये सेकंड आया एक्स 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 वाई जो लाइगेस प्रकार का, उसके दो हो चुके फिर, एक में सही एक में उल्टा ऐसे वाला। अब ये सेकंड आ गया एक्स एक्स फीमेल और X zero male, X zero male मतलब जो मेल होता है, पुरुष होता है या नर होता है, पुरुष नहीं बोलेंगे नर होता है, उसमें केवल एक ही एक्स होगा, दूसरा जीरो होगा या होगा ही नहीं। मतलब एक्स एक्स अगर दो आ गए तो मादा होंगी, अगर एक ही एक्स है दूसरा वाई वाई कुछ नहीं, कुछ नहीं मतलब जीरो आ गया तो वो मेल होगा। इसका दूसरा नाम होता है protenor type, protenor type, X X X zero, इसका दूसरा नाम क्या हो गया भाई, प्रोटेनर टाइप का लिंग निर्धारण है ये। देखो इसमें साफ साफ लिखा हुआ, नर में एक गुणसूत्र की कमी होती है, नर में केवल एक एक्स होता है, दूसरा होता ही नहीं है, जीरो ए, दूसरा क्या है भाई, जीरो है। अब बताओ मादा क्या गैमेट बनाएगी, मादा क्या होगी इसमें, मादा के तो दोनों एक्स एक्स है, इसलिए मादा तो हमेशा क्या बनाएगी, ए प्लस एक्स, और दूसरा भी क्या बनाएगी, ए प्लस एक्स। भाई two A plus X X ले ले अपने, ऑटोसोम भी तो लोगे ना साथ में, ऑटोसोम लेंगे कि नहीं भाई। हम्म, मेल की spelling M A L E, Suman बेटी एम ए एल ई, ठीक है। अब ये इसके गैमेट बताओ, देखिए इसके कितने गैमेट बनाएगी, एक या दो? नर कितने गैमेट बनाने वाला है, एक या दो? एक या दो बनाएगा। कुसुम कह रही है दो बनाएगा, नर भी दो बनाएगा। हेमराज जी कह रहे एक ही बनाएगा, जब है ही नहीं दूसरा तो कहां से बनाएगा। मनीष बारूपाल जी कह रहे एक ही बनाएगा। दिवाकर भाई बीच में चार दिन का गैप मार के मजे मार के फिर से वापस एक बनाने आए, गलत बात है दिवाकर भाई, एक बनाएगा बेटा, दो ही बनेंगे। दो क्यों बनेंगे, क्योंकि ऑटोसोम तो है ना बेटा, अरे ऑटोसोम तो है ही के, तो एक में क्या होंगे, ए प्लस एक्स आ जाएंगे, और दूसरे में क्या आएगा, ए प्लस जीरो आ जाएगा, मतलब ए आ जाएगा अकेला, लेकिन गेमिट तो क्या बनेंगे, दो ही बनेंगे, और दोनों गेमिट सेम है क्या, ए प्लस एक्स और ए प्लस ओ, मतलब जीरो, सेम नहीं है, सेम नहीं है, इसलिए मेल हमेशा क्या होगा बेटा, हेट्रोगेमेटिक होगा। मेल हमेशा कैसा होगा, हेट्रोगेमेटिक।
दो ही बनेंगे बेटा, क्योंकि ऑटोसोम तो है ही ना, अलिंग गुणसूत्र तो है ही के, तो ए प्लस एक्स और दूसरा बन जाएगा ए प्लस जीरो। तो मेल क्या हो गया? हेटेरोगैमेटिक, और फीमेल क्या होगी? होमोगैमेटिक। क्लियर हो रहा है? क्लियर? आगे बढ़ जाऊं, व्हाइट पेज पर समझाओ। चलो लक्षिता जी को व्हाइट पेज समझा देते हैं बेटा, व्हाइट पेज ले। ये इसको बोलते हैं, ये देखो एक पहला प्रकार आया था हमारा X X X Y type, जिसका दूसरा नाम था Lygaeus type of sex determination. ये हम पढ़ चुके हैं, जिसके दो प्रकार हो चुके थे, एक्स एक्स मादा थी एक में, दूसरे में वो नर बन गया था, मतलब ऐसे। अभी सेकंड चल रहा है एक्स एक्स फीमेल, मतलब X X X zero type. इस ये कौन है? फीमेल मादा है, और ये कौन है भाई? एक्स जीरो, ये मेल है, नर है। गेमिट बनाओ टू, ये मादा क्या हो जाएगी? Two A plus X X. ये टू ए कौन है भाई? ऑटोसोम है, तो इसके ये मादा है, मादा है, इसके गेमिट बनेंगे दो प्रकार के, क्या बनेंगे? A plus X, A plus X, A plus X, तो दोनों सेम बन गए, तो ये क्या हो गई? होमोगेमेटिक, होमोगेमेटिक। चलिए अब ले लीजिए नर को, मेल को ले लीजिए, मेल क्या हो जाएंगे? Two A plus X zero, इसके गेमिट बनाइए, ये गेमिट क्या बनाएगा नर? ये बनाएगा ए प्लस एक्स और A plus zero, A plus zero. देखो गेमिट दोनों सेम नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा? नर क्या हो जाएगा हमेशा ही नर हो जाएगा हेटेरोगैमेटिक। बच्चों ने तो बना रखे सबने, कितने बच्चों को भाई आ रहा है क्लियर? लक्षिता बेटी अब तो क्लियर है। अब केवल अपने को क्या देखने इनके एग्जाम्पल देखने हैं, तो टेक्निकल टीम लेके चलेगी हम एग्जाम्पल के ऊपर। और ये देखिए यहाँ गेमिट भी फॉर्मेशन किया हुआ है, व्हाइट पेज की जरूरत ही नहीं थी कि मादा जो होगी वो two A plus X X हो गई, मादा कैसी होगी? Two A plus X X, तो ए प्लस एक्स बन गया और दूसरा ए प्लस एक्स बन गया, होमोगेमेटिक हो गई मादा। नर में वही two A plus X zero हो गया, तो A plus zero A plus X heterogametic हो गया। अब ये इसके एग्जाम्पल है, ग्रास होपर या टिड्डा, ग्रास होपर या टिड्डा, मारो रे टिड्डा में नर में एक्स कोनी, मारा रे टिड्डा के नर में एक्स कोनी, मादा मिले दो एक्स वाई, मतलब एक्स वाली रे। मोनू बराला जी अब रिपीट नहीं होगा, आप लेट आए बेटा, आप वीडियो चला के दोबारा देखना, आप वीडियो चला के बेटा दोबारा देखना, फिर समझ में नहीं आए तो कल क्वेश्चन करना, दोबारा अपलोड हो जाएगा थोड़ी देर में। क्लियर है भाई? एग्जाम्पल याद हो गए, ग्रास होपर या टिड्डा, कॉकरोच, एस्केरिस, ये तीन एग्जाम्पल है। कैसे याद करोगे? टिड्डा रे टिड्डा, नर में एक ही एक्स है, कॉकरोच रे कॉकरोच, नर में एक ही एक्स है, एस्केरिस रे एस्केरिस, नर में एक ही एक्स है, टिड्डा रे टिड्डा, नर में एक ही एक्स है, कॉकरोचा रे कॉकरोचा, नर में एक ही एक्स है, एस्केरिस रे एस्केरिस, नर में एक ही एक्स है, मादा तो दो एक्स वाली है। ठीक है भाई। अभी लेते प्लांट्स, कोई प्लांट्स भी है कि जिसमें एक ही एक्स होता है नर में? हाँ है ना, दो प्लांट है, एक तो डायोस्कोरिया साइनुटा और एक दूसरा हो गया आपका वेलिसनेरिया स्पाइरेलिस, वेलिसनेरिया स्पाइरेलिस। टिड्डा रा टिड्डा, याद हुआ भाई? एग्जाम्पल लिखो बेटा, एग्जाम्पल एग्जाम्पल, कॉकरोचा, यस। चलिए चलिए फटाफट फटाफट इनके एग्जाम्पल लिखिए बेटा। टिड्डा रे टिड्डा, नर में एक ही एक्स है, कॉकरोचा रे कॉकरोचा, नर में एक ही एक्स है, एस्केरिस रे एस्केरिस, नर में अकेला एक्स है, डायस्कोरिया साइनोटा, नर में एक ही एक्स है, वेलिसनेरिया स्पाइरेलिस, नर में एक ही एक्स है। हम्म, धीरे धीरे चल रहा है सांवरिया, बिल्कुल नवीन जी। आगे बढ़ जाऊं, क्लियर है भाई सभी का? चलिए, एक बड़ा अधिनियम पास हो रहा है बेटा, हालांकि आपके फर्क नहीं पड़ता है कि झूठा प्रचार करने वाले, विज्ञापन झूठे देने वालों को सीधी जेल में डाला जाएगा। कल से लागू हो रहा है 20 तारीख से वो, इसलिए अब सारे जो है ना सभी इंस्टीट्यूट वाले ईमानदारी से अपना रिजल्ट दिखाएंगे, बेईमानियां बंद।
एक अधिनियम आ रहा है हिंदुस्तान में, कल लागू हो रहा है। कल का दिन जो है ना बच्चों के लिए, उपभोक्ताओं के लिए बड़ा दिन है बेटा। कल का दिन हिंदुस्तान के उपभोक्ताओं के लिए, अगर कोई भी झूठा विज्ञापन देता है चीनी का भी, तो सीधा जेल में डाला जाएगा कल से। यस, मनोज नैनावत जी कह रहे हैं टिड्डा कॉकरोच एस्केरिस मेल में वन एक्स, बिल्कुल बेटा, हाँ सही में बेटा, दिव्या बिटिया बिल्कुल सही में। कल से 20 तारीख से हिंदुस्तान के इतिहास में आज के भास्कर में दे रखा है फ्रंट पेज पे, फ्रंट जो है ना आज दो आए, एक ऊपर वाला थर्ड नंबर का जो फ्रंट होता है, मतलब पन्ना एक पलटे फिर वापस एक फ्रंट पेज और आता है, मुख्य पेज, मुख्य पृष्ठ, उस पर नीचे आया छोटा सा, पढ़ना सारे बच्चे भास्कर में। तो ये बड़ी खबर है ईमानदारों के लिए। मनप्रीत सेवदा जी को मजा आ गया इससे, इससे क्या भ्रमित नहीं होगा कोई भी। अब मैं भी भ्रमित हो जाता हूँ भाई कईयों को देख के, कई साबुन वाले ऐसे कहते थे जी हमारे ना साबुन हंड्रेड परसेंट कीटाणुओं को मारे, हो जाता है ना ऐसे, हंड्रेड परसेंट कीटाणुओं को मारे। बी डे कब आता है ये मेरे को याद नहीं बेटा, उसमें क्वेश्चन में आ जाएगा आंसर शो कर दिया ना आज। हंड्रेड परसेंट कीटाणुओं को मारे, उसके बाद में जो है ना, बाद में फिर वो पता चलता है जब नहा के आ गया आदमी तो भी पूरा जो है ना उसके गुच्छा लगा हुआ है यहाँ पर कीटाणुओं का, रोगाणुओं का, बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी अब तक। तो फिर वो क्या करते हैं, आजकल जो एड आता है ना उसमें एक कीटाणु रख देते हैं। पहले क्या करते थे, होता नहीं कि यहाँ पर खूब सारे लगे ही रहते हैं फिर। तो अब, अब ऐसा नहीं होगा, अब आदमी चीटिंग नहीं कर पाएगा। लाइफ बॉय है जहां सड़ांद है वहां, बिल्कुल नहीं नहीं ऐसे यूट्यूब पे नहीं बोलना ना, सही है। चलिए तो चीटर्स के लिए बुरे दिन आगे बेटा, आगे ले। अब आगे लिंग निर्धारण की नेक्स्ट विधि आगे बेटा, अगुणित एवं द्विगुणित क्रिया विधि। ऐसा मिलेगा मक्खियों में, ततैयों में, इनमें मिलता है। बड़ी खबर यहां से निकल के आ रही है, बिल्कुल बेटा। ये दिख नहीं रहा होगा ना साहब, ये दिख रहा है, थोड़ा क्वालिटी बढ़ा लेते हैं ना, मैं कर लेता हूं इसको। बढ़िया, मेरे तो एक हजार अस्सी एच डी क्वालिटी फिर भी नहीं दिख रहा मेरे को तो। यहां पर Dettol is the best, Lifebuoy वाले तेरे ऊपर केस कर देंगे भाई, कमी निकाल हमारी, ठीक है। एग्जाम को पोस्टपोन करवाने के लिए JAIPUR में क्या मुहिम है? कल मुहिम है, अच्छा अच्छा चलिए।
पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। हालांकि जो हंड्रेड परसेंट दावे कर रहे हैं ना वो सही नहीं है, हम्म वो सही नहीं बेटा। पॉसिबिलिटी है बढ़ने के आगे, लेकिन दावे नहीं कर सकते कोई भाई हो ही जाएगी, वही संभावना है बढ़ने की, संभावना ज्यादा है मतलब बढ़ने की। लेकिन कब तक फिर कब कराओगे दादा ये तुम्हारे, तुम याद करोगे कभी अपने आने वाली पीढ़ी सुनाओगे हमारे ऐसे हो गया था, एग्जाम नहीं लगी थी, ये हो गया था, वो हो गया था। जूम सर, मतलब मैंने तो कर लिया ना, मेरे को साफ दिख रहा है बेटा, मैंने तो बहुत एच डी क्वालिटी कर ली, मेरे को तो एकदम क्लीन दिख रहा है, एकदम मस्त दिख रहा है, सारा दिख रहा है। अच्छा उसको जूम करवाऊं यहां से भाई, थोड़ा सा इसको है ना कैमरे को जूम कर दे बेटा यहां पर, ताकि मैं समझा दूं इसको। चलिए जूम करवाते, केवल यही दिखा रहा है आपको। अब सही है। मुहिम क्या होता है? मुहिम का मतलब एक एक पहल, भाई ऐसा करवाना है। अब सही है, सबको दिख रहा है? मैं भी नहीं दिखूं तो कोई बात नहीं, ये दिखना चाहिए। ओके चलिए शुरू करते हैं। यहां पर लिखा पेरेंट्स, तो देखो फीमेल जो होती है, फीमेल वो होती है टू एन बराबर थर्टी टू, मतलब टू एन का मतलब क्या होगी, डिप्लॉइड हो गई। फीमेल क्या हो गई भाई, डिप्लॉइड हो गई। मेल क्या होता है, नर, ये एन बराबर सिक्सटीन हो गया। मतलब मक्खियां जो होती है ना, मधुमक्खियां, वहां पर नर हमेशा एन ही होता है, मतलब वो बिना निश्चन के बनता है, फर्टिलाइजेशन होता ही नहीं, ऐसे ही बनता है वो। तो मेल क्या हो गया, एन बराबर सिक्सटीन, और एन को क्या बोलते हैं बेटा, हैप्लॉइड बोलते हैं। तो फीमेल हो गई टू एन बराबर थर्टी टू, और टू एन आती है वो क्या हो गया, डिप्लॉइड हो गया। और मेल क्या हो गया, एन ही हो गया, एन को बोलते हैं हैप्लॉइड, हिंदी में बोलते हैं अगुणित। क्लियर है। अब दोनों में मान लो, या इसमें हुआ मियोसिस, मियोसिस कहते हैं अर्धसूत्री विभाजन। मियोसिस क्या होगा भाई, अर्धसूत्री विभाजन। बताओ टू एन से जब अर्धसूत्री विभाजन होगा तो क्या बनेंगे, एन बनेंगे। जैसे टू एन बराबर थर्टी टू है तो एन बराबर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन। यहां पर भी एन बराबर क्या हो जाएगा भाई, सिक्सटीन हो जाएगा ना इसे। तो देखो दो बन गए, ये एन बराबर सिक्सटीन हैप्लॉइड, यहां पर भी एन बराबर सिक्सटीन सोलह, वो भी हैप्लॉइड बन गया। मियोसिस हो गया। किसमें हुआ लेकिन मियोसिस, मादा के जब युग्मक बने, मादा ने जो नर ने युग्मक बनाया वो तो माइटोसिस से बना, वो तो समसूत्री विभाजन से बना। बताओ समसूत्री क्यों बना, क्योंकि ऑलरेडी क्या एन है, और एन होता है उसमें कभी भी अर्धसूत्री नहीं हो सकता, क्योंकि एन का एक बटा दो एन नहीं हो सकते, एक बटा दो एन नहीं हो सकते। तो देखो फीमेल ने क्या किया, फीमेल ने गेमेट बना दी, यहाँ ये गेमेट बन गए बेटा, और किसकी वजह से बनाए, अर्धसूत्री विभाजन, यानी आधा आधा कर दिया, एन बराबर सोलह, एन बराबर सोलह, एन को हैप्लॉइड या अगुणित बोलते हैं, तो दोनों को हैप्लॉइड लिख दिया। और मेल ने भी गेमेट बनाया, भाई मेल भी तो गेमेट बनाएगा, नर युग्मक बनाएगा, तो नर युग्मक कैसे बना, वो बना समसूत्री विभाजन से, और वो हो गया एन बराबर सोलह का सोलह ही रह गया, क्योंकि समसूत्री विभाजन में क्या होता है, गुणसूत्रों की संख्या सेम ही रहती है, जो पेरेंट सेल में है वही डॉटर सेल में रहती है। तो पेरेंट सेल में कितनी थी, एन बराबर सिक्सटीन, तो डॉटर सेल में भी क्या आ गई, एन बराबर सिक्सटीन।
सही है। अब मान लेते हैं कि कभी जो है ना बेटा फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं, फीमेल ने जो गेमेट बनाया उसका अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, विदाउट फर्टिलाइजेशन हो गया, तो वो बन जाएगा मेल, नर। ये यहां पर नर बन गया, नर। बिना निषेचन नर बनता, निषेचन से मादा, बिना निषेचन नर बनता, निषेचन से मादा, बिना निषेचन नर बनता है, निषेचन से मादा, निषेचन से मादा, बिना निषेचन नर बनता है। निषेचन हो गया, ये निषेचन हो गया ना भाई, ये नर का गेमेट आ गया, ये मादा का आ गया, अगर दोनों मिल गए ना यहाँ पर, तो ये क्या बन गई देखो फीमेल, और यहाँ पर क्या बन गया भाई मेल। ये होता है, इसको बोलते हैं हैप्लॉइड डिप्लॉइड मैकेनिज्म। मतलब हैप्लॉइड होगा तो नर बनेगा, डिप्लॉइड हो गया वापस दोनों मिलकर देखो टू एन हो गया, डिप्लॉइड हो गया तो मादा बनेगी। हैप्लॉइड बनेगा नर, डिप्लॉइड बनेगी मादा, हैप्लॉइड बनेगा नर, डिप्लॉइड बनेगी मादा। क्या समझ में आ गया बेटा? समझ में आ गया या दोबारा ब्लैंक पे लेके समझाऊं? बिल्कुल ही ब्लैंक पे बना के समझाऊं भाई? हाँ, नो फर्टिलाइजेशन तो मेल बन गया और फर्टिलाइजेशन हो गया तो फीमेल बन गई। अगर समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो मैं इसको दोबारा भाई ब्लैंक पे बनाऊं, बिल्कुल व्हाइट पेज पे बनाऊं। आ गया, परफेक्ट समझ में आ गया। मतलब नर हमेशा क्या होता है, एन ही होता है बेटा मक्खियों में। आ गया। सॉन्ग से ज्यादा मजा आता है लक्षिता को, वेरी गुड बेटा। तो सॉन्ग से आता तो फिर ऑफलाइन क्लास में आती है ना, ऑफलाइन क्लास में तो सॉन्ग से ही चलती है पूरी पढ़ाई, उसमें तो कोई पढ़ाई बिना सॉन्ग के होती ही नहीं है, पूरे गाने ही चलते बेटा। मेरी क्लास में तो गाने चलते हैं, आसपास वाले तो सुनने आ जाते हैं, बोला क्या गाना चल रहा है, पूरे राग में चलते हैं, अच्छे चलते हैं। मेल अपलोड होता है, यस। तो व्हाइट पे समझाऊं या समझ में आ गया? कुछ बोल नहीं रहे। यस सर को क्या बोले, समझ में आ गया? हाँ, यस सर का मतलब समझ में आ गया। नमस्ते sir, Ankit Kumar, department of soil science जोबने, फॉर्मर राजधानी स्टूडेंट, पुरानी यादें ताजा हो गई। अंकित जी नमस्कार, धन्यवाद आपकी इतनी शानदार लाइन लिखने के लिए, इससे बच्चों को बड़ा एनर्जी मिलने वाली है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही जबरदस्त, thank you बेटा। बेस्ट सिंगर हो सर आप। सिंगर नहीं है, सिंगर नहीं है बेटा, गा लेते हैं बस, है ना भाई। सिंगर तो नहीं, सिंगर तो अलग चीज होते हैं, वो तो बहुत जबरदस्त गाते हैं।
चलो कोई बात नहीं। तो क्या मैं मान लूं भाई समझ में आ गया सभी को, या दोबारा एक बार बना देता हूं व्हाइट पे, दो मिनट लगेगी, एक बार व्हाइट दिखा दे बेटा, एक मिनट और व्हाइट बना लेते हैं। चलिए ये हो गई फीमेल। फीमेल हमेशा क्या होती है, टू एन होती है महिला, मतलब मादा टू एन होती है, और टू एन बराबर कितने होते हैं यहां पर, थर्टी टू। तो ये कैसी हो गई, डिप्लॉयड, डिप्लॉयड। और इधर आ गया दूसरा नर। चलिए इसको क्रॉस भी नहीं लिखना है क्योंकि क्रॉस यहां नहीं होगा, वो क्रॉस यहां नहीं होगा, आगे होगा। तो यहां पर लिखते हैं मेल, और मेल क्या होता है, हमेशा एन ही होता है, तो एन बराबर कितने हो गए, सिक्सटीन, बत्तीस का आधा सोलह हो गया ना भाई, और ये हो गया हैप्लॉइड। अब दोनों से गेमिट बनवाई लो, तो ये गेमिट कैसे बनाएगी मादा, ये बनाएगी मियोसिस से, अर्धसूत्री विभाजन से। और मेल भी बनाएगा, लेकिन मेल कैसे बनाएगा भाई, वो बनाएगा माइटोसिस से, यानी कि समसूत्री विभाजन से। मियोसिस होगा तो दो प्रकार के गेमिट बनेंगे बेटा, मतलब दो गेमिट बनेंगे, सेम आधा आधा हो जाएगा। मियोसिस का मतलब अर्धसूत्री आधा कर देगा वो, तो एन बराबर कितना हो गया सिक्सटीन, और एन बराबर सिक्सटीन, ये गेमिट बन गए दो। ये कौन है भाई, ये है गेमिट, है ना, गेमिट्स बोल दो, दोनों को बोल दो गेमिट्स बोल दो। यहां पर भी गेमिट बना दो, तो गेमिट तो माइटोसिस से बन रहा है, समसूत्री विभाजन से, तो समसूत्री में तो वही बनेगा जैसा है वैसा का वैसा ही, तो क्या बन जाएगा, एन बराबर सिक्सटीन ही बन जाएगा। अब डिपेंड करता है कि यहां इसके बाद में कि निषेचन होगा या नहीं होगा। अगर निषेचन नहीं होगा, मान लेते हैं यहां निषेचन नहीं हुआ, नो फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन नहीं है, तो भैया ये मेल बन जाएगा। बिना निषेचन क्या बन जाएगा, मेल, जिसमें एन बराबर क्या रह जाएगा, सोलह ही रह जाएगा, मतलब हैप्लॉइड रह जाएगा। मेल हमेशा क्या होता है, हैप्लॉइड होता है, नहीं होता है। ठीक है भाई, इधर ले लो। अगर ये दोनों मिल गए, नर का जो युग्मक है और मादा का बनाया हुआ युग्मक, ये दोनों मिल गए, मतलब फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन क्या भाई हो गया, तो क्या हो जाएगा, टू एन बराबर थर्टी टू, और डिप्लॉइड क्या होती है, फीमेल होती है, तो ये बन जाएगी फीमेल। और ये कैसी होती है फीमेल, हमेशा डिप्लॉइड। ये लो साहब, दोबारा समझ में आ गया। थोड़ा फास्ट करें बेटा, नहीं तो फिर अपन लेट हो जाएंगे चैप्टर कंप्लीट करने में।
समझ में आ गया? पीएससी आ गया बच्चों का? मस्त, मेरे वाला स्लो चल रहा है भाई। हाँ, गेमिट दोनों बनेंगे, लेकिन यहां पर माइटोसिस से बनेंगे, इधर मियोसिस से बनेंगे, मतलब वो समसूत्री बाजी से बनेंगे, आरसूत्री से बनेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब इसको लिखा हुआ समझ लेते हैं, कुछ टेक्निकली कोई दिक्कत नहीं है आपको, तो नोट्स पढ़ने पर भी आपको समझ में आया, इसलिए देखिए यहाँ लिखा हुआ है कीटों में जो वर्ग होता है हाइमेनोप्टेरा, कौन से वाला भाई? हाइमेनोप्टेरा। कौन से वाला है? हाइमेनोप्टेरा। वहां पर ऐसा होता है, कौन कौन आते हैं हाइमेनोप्टेरा वर्ग के अंदर? इसमें आती है तो मधुमक्खी, ऐसा मधुमक्खी में होता है जो भी पढ़ा हमने। ततैये, ततैये जानते हो? टाटिया, टाटिया लड़ जाओ है ना, ततैया। तो वेस्प या ततैये उनमें हो जाएगा भाई, और साथ साथ हो जाएगा चींटियों में, आंट्स में हो जाएगा। ठीक है भाई, इनमें लिंग किसकी वजह से हो रहा है? एन या टू एन की वजह से। और एन को क्या बोलते हैं? सेट्स। एन बोले तो सेट और टू एन बोलेंगे तो सेट्स, समुच्चय सेट। देखो गुणसूत्रों का अगर डिप्लॉइड आ गया किसी में, डिप्लॉइड डिप्लॉइड दो एन आ गया तो मादा ही बनेगी। अभी जैसे ही निषेचन के टू एन आया था क्या बन गई थी वो? मादा बन गई थी। और अगर हैप्लॉइड रह गया, एन ही रह गया, निषेचन नहीं हुआ तो वो बन जाएगा मेल। वो क्या बन जाएगा भाई? मेल। मधुमक्खियों में अगुणित अंडों से, अगुणित बोले तो एन, एन से हमेशा क्या बनते हैं? नर बनते हैं, ड्रोन बनते हैं। अगुणित या बिना निषेचन के क्या बन रहे हैं भाई? अभी थोड़ी देर पहले प्रोगेमिक नहीं आता, प्रोगेमिक मतलब निषेचन हुआ ही नहीं, उससे पहले लिंग निर्धारण हो गया, प्रोगेमिक कहला रहा था वो। और वहां पे ये ड्रोन, ऐसे कैसे ड्रोन भी लिखा हुआ था, है ना, नर को ड्रोन बोलते हैं मक्खियों में, तो ये बन गया। अगर द्विगुणित अंडे, द्विगुणित का मतलब टू एन अंडे निषेचन हो गया तो फिर रानी बन जाएगी या बन जाएगी श्रमिक मक्खी, रानी या श्रमिक बन जाएगी। रानी कौन बनेगी? कौन बनेगी रानी? जिसको मिल गई रॉयल जेली, जिसको मिल गई रॉयल जेली। कंपटीशन चलता है, जो पहले जाके रॉयल जेली खा लेगी ना भाई, वो रानी बन जाएगी। तो रानी और जो श्रमिक है वो रॉयल जेली से बन रहे हैं, लेकिन मादा जो बन रही है ना, मादा वो बन रही है निषेचन से या टू एन से। ठीक है भाई, चलिए आप देख लेते कौन रॉयल जेली, समझ में आ गया सारा यहां तक, आगे बढ़ लेते हैं। ये देखो, ये डिप्लॉइड जो होती है ना, डिप्लॉइड मतलब टू एन लार्वी होती है। अब जिस लार्वी को क्या मिल गई, जिसको मिल गई फीड ऑन रॉयल जेली, जो रॉयल जेली के ऊपर अपना भोजन ले लेते मतलब खा लेते वो तो रानी बन जाती है। जो जननशील होती है मतलब संतान उत्पन्न करने के लायक होती है वो, और जो बी ब्रेड ही मिलती है जिनको, मतलब फालतू का ऐसा सामान मिलता है, वो बन जाते बेचारे श्रमिक। और ये बंदे होते हैं मतलब स्टेराइल होते हैं, ये संतानें उत्पन्न नहीं कर सकते। ठीक है, तो मादा कैसे बनी? निषेचन से मादा बिना निषेचन नर, निषेचन से मादा बिना निषेचन नर, बिना निषेचन से मादा बिना निषेचन नर। एन बोले तो नर, टू एन बोले तो मादा, एन बोले तो नर, टू एन बोले तो, ये कौन सा मेथड था भाई? ये था हैप्लॉइड डिप्लॉइड मेथड। हैप्लॉइड हो गया तो नर, डिप्लॉइड हो गया तो मादा।
अब मादा में वो तो बाकी भी रॉयल जेली से बनते हैं, वो तो लिंग निर्धारण थोड़ी हुआ, वो तो फीमेल ही होती है बस। लेकिन एक जो है ना जननशील फीमेल हो जाएगी, एक स्टेराइल हो जाएगी, एक फर्टाइल हो जाएगी, एक स्टेराइल हो जाएगी। जिसको मिल गई जेली, रॉयल जेली, पहले जाके खा गई, वो बन गई रानी। आज से मैं रानी हूं, आज से मैं माहिष्मती की, है ना, सम्राट मतलब सम्राज्ञी हूं, ऐसे बन जाएगी वो। नहीं होता? आज से आपके महाराजा होंगे महेंद्र दलहनी। फिर भाई तिलहनी को आ जाएगा, वो भी तो महाराजा बनेगा। ठीक है, ठीक है, आज से आपके महाराजा होंगे महेंद्र दलहनी, बाहुबली नहीं दलहनी। चलिए अभी एक थ्योरी और रह गया भाई, जीन संतुलन सिद्धांत, जीन बैलेंस थ्योरी। अभी लिंग निर्धारण की एक थ्योरी और रहेगी भाई, कौन सी वाली? जीन संतुलन सिद्धांत या जीन बैलेंस थ्योरी। और ये दी थी सीबी ब्रिसेज ने, सीबी ब्रिसेज, सीबी ब्रिसेज, सीबी ब्रिसेज। किसने दी भाई? सीबी ब्रिसेज ने। भरलाल देव नहीं, सीबी ब्रिसेज। ब्रिसेज मतलब है तो ब्रिजेज, लेकिन इसका उच्चारण जो है ना ब्रिसेज ऐसे करते हैं, इसलिए हिंदी में भी लिख दिया इसको ब्रिजेस ऐसे, है ना, सीबी ब्रिजेज ऐसे बोल दो, कोई नहीं। इन्होंने ड्रोसोफिला में दी थी, क्या दी थी? जीन बैलेंस थ्योरी या जेनिक बैलेंस थ्योरी। इसके अनुसार क्या होता है, वायु गुणसूत्र जो होता है वो हेट्रोक्रोमेटिन होता है। अगर ये वर्ड किसी बच्चे को समझ में आ गया हो, याद हो, कभी पढ़ा हो, तो मेरे को तुरंत बताएगा हेट्रोक्रोमेटिन क्या होता है। इसके बराबर में एक वर्ड और आता है, लेकिन जैसे ही मैं वो बोलूंगा तो फिर तो समझ में आ जाएगा आराम से। हेट्रोक्रोमेटिन के बारे में किसी को आता हो थोड़ा बहुत भी, कहीं से जानते हो हेट्रोक्रोमेटिन क्या होता है? हेट्रोक्रोमेटिन क्या होता है? हेलो, मैं तो सोच रहा था किसी को आएगा ही नहीं। कुसुम चौधरी ने तो इसके बराबर का लिख दिया यूक्रोमेटिन। भाई सर समझ जाएंगे अपने आप अब। हम्म, हेट्रोक्रोमेटिन, कुसुम ने फिर लिखा है इसको सही, स्टोन ज्यादा होती है इसमें। और कुछ हेट्रोक्रोमेटिन में स्टोन ज्यादा होती है। लिंग निर्धारण, वन शर्मा जी कह रहे हैं, ऐसे नहीं बेटा, लिंग निर्धारण से क्या मतलब है यहां? हाँ, लिंग निर्धारण में भाग लेती है यूं। चलिए और कुछ जो क्रोमोसोम को ज्यादा स्टेन कर दे, ज्यादा स्टेन कर दे नहीं बेटा, जो ज्यादा स्टेन हो जाए, खुद ही होती है वो क्रोमोसोम ही। चलिए मैं बताता हूं आपको। देखो ऐसा होता है बेटा, आपने, आपको थोड़े दिनों पहले मैंने कहा था कि क्रोमेटिन ही आगे चल के क्या बनता है, गुणसूत्र। आज का क्रोमेटिन कल का गुणसूत्र। ये कोई कोशिका है और ये कोशिका में कौन है भाई, न्यूक्लियस है, डबल मेम्ब्रेन होता है न्यूक्लियस, दोहरी झिल्ली वाला। इस न्यूक्लियस के अंदर ये क्रोमेटिन है। अब जैसे ये क्रोमेटिन यूं हो जाएगी ना, जाल सा बन जाएगा, तो इसका नाम ही क्या हो जाता है, क्रोमेटिन जाल या क्रोमेटिन नेटवर्क। क्रोमेटिन नेट कह दो, क्रोमेटिन नेटवर्क कह दो, क्रोमेटिन जाल कह दो, ठीक है। आज का क्रोमेटिन, कल का गुणसूत्र, यस, कल का क्रोमोसोम ही। अब ये दो प्रकार की होती है क्रोमेटिन। बोला भाई क्रोमेटिन भी दो प्रकार की, हाँ जी। ये जो अंदर अंदर की क्रोमेटिन होती है ना, अंदर अंदर की, बिल्कुल अंदर ये वाली, बिल्कुल मिड में होती है, जो बीच में सेंटर, केंद्रीय भाग, मतलब सेंट्रल पार्ट, इसका तो नाम होता है you chromatin, you chromatin. ये सक्रिय प्रोटीन होती है बेटा, सक्रिय, एक्टिव, सॉरी प्रो, हाँ, प्रोटीन ही होती है, लेकिन प्रोटीन और डीएनए वगैरह सब होते हैं, डीएनए और प्रोटीन से मिलकर बनता है बेटा क्रोमेटिन, डीएनए प्रोटीन आरएनए ये होते हैं इसके अंदर। लेकिन ये वाला क्रोमेटिन, यूं बोलना चाहिए मुझे क्रोमेटिन, क्योंकि प्रोटीन के अलावा डीएनए वगैरह कहीं होते हैं। ये वाला जो बीच वाली जो क्रोमेटिन है उसका नाम होता है you chromatin. और यू का मतलब क्या होता है, यू छे सु छे चोको छे, यू छे सु छे चोको छे। दुनिया में कहीं भी यू वर्ड आ जाओ, आपकी किसी भी टर्म के आगे अगर यू लग गया, किसी भी शब्द के ई यू ये लग गया ना, इसका मतलब अच्छा है, वो सुविकसित है, अच्छा है। यू छे सु छे चोको छे, यू छे सु छे चोको छे, मतलब हिंदी के लिए इसके वर्ड आता है सु। जैसे यूकैरियोटिक सेल्स, मतलब कैरियो मीन्स केंद्रक, यू यानी सु, सुकेंद्रकीय कोशिका, मतलब इसका केंद्र क्या होता है, अच्छे वाला, ठीक है। तो ये अच्छे वाली होती है, मतलब एक्टिव होती है। लेकिन ये जो बाहर की तरफ रहेगी ना, बाहर वाली, इसको बोलते हैं हेट्रोक्रोमेटिन। क्या बोलते हैं भाई इसको? ये वाला, ये बाहर वाली को बोलते हैं। ये क्या होती है, ये ज्यादा एक्टिव नहीं होती है, ये ट्रांस, इसको क्या नाम है, ट्रांसक्रिप्शन को बंद कर देती है। डीएनए से एमआरएनए बन रहा है उसको बंद कर देगी। कलर इसके ऊपर ज्यादा चढ़ता है, हिस्टोन इसमें ज्यादा होती है। तो कुल मिला के यूं मान लीजिए कि बाहर वाला जो क्रोमेटिन है, बाहर की तरफ जो परिधि की ओर है या केंद्रक झिल्ली के पास की तरफ जो आ रहा है जाल सा, उसके लिए वर्ड क्या यूज करते हैं बेटा, हेट्रोक्रोमेटिन। क्या वर्ड यूज करते हैं भाई, हेट्रोक्रोमेटिन। तो हेट्रोक्रोमेटिन तो कौन सी होगी, बाहर वाली, बीच वाली कौन सी होगी, यूक्रोमेटिन। हेट्रोक्रोमेटिन क्या करती है, ये ज्यादा अच्छी नहीं होती है, मतलब इनएक्टिव क्रोमेटिन होती है, ये कलर ज्यादा चढ़ता है इसके ऊपर, ये थोड़ी सी ना कंडेंस टाइप की होती है, ऐसे होती है, ठीक है। गुजराती वॉइस नाइस बापू आपकी, मैंने गुजराती बोली नहीं बेटा, कहाँ बोली गुजराती। और ये अंदर वाली यूक्रोमेटिन है, यू है, सूच है, चोको है, अच्छा ये वाली सूच है, चोको है, यूं चलिए चलिए, ये इसको गुजराती लगी भाई। हम्म, तो ये क्या कह रहा है देखो, वाई गुणसूत्र जो होता है ना वो हेट्रोक्रोमेटिन होता है, मतलब वो क्रोमोसोम ही कैसा वाला होता है, कम एक्टिव होता है, यूं कह दो उसको, कम एक्टिव होता है या इनएक्टिव होता है, मतलब एक्टिव ही नहीं होता है। हेट्रोक्रोमेटिन कभी भी एक्टिव नहीं होती है, बहुत ही कम एक्टिव होती है, थोड़ी बहुत होगी तो, बाकी नहीं होती है। सही है भाई। तो देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि इसमें होता क्या है भाई ड्रोसोफिला के अंदर, कि वाई जो गुणसूत्र होता है वो हेट्रोक्रोमेटिन होती है। हेट्रोक्रोमेटिन क्या होगी, कम सक्रिय क्रोमेटिन, मतलब कम सक्रिय क्रोमोसोम बनाने वाली। तो साफ साफ लिखा है देखो, अर्थात अर्थात लिंग निर्धारण में सक्रिय नहीं होती। लो साहब क्लियर हो गया कि हेटेरोक्रोमेटिन सर ने बिल्कुल सही बताई थी कि वो सक्रिय नहीं होती, और यहां लिखा भी आ गया कि वो लिंग निर्धारण में सक्रिय नहीं होती है। तो देखो दोनों क्या मैचिंग हुई है, हेटेरोक्रोमेटिन हमारे वैसे समझ में आ गया, और फिर इनएक्टिव, हेटेरोक्रोमेटिन इनएक्टिव होती है, वाई पर है तो इसका मतलब वाई क्या हो गया यहां पर, इनएक्टिव हो गया, मतलब वाई ज्यादा निर्धारण लिंग निर्धारण में भाग नहीं लेता है। वाई वाला जो है ना वो ड्रोसोफिला अपनी तरह तो होता है, ड्रोसोफिला अपनी तरह होता है, बट एक्स एक्स मादा होती है, एक्स वाई नर होता है, लेकिन वो ज्यादा भाग इसमें नहीं लेता, किसमें, लिंग निर्धारण में। फटाफट आगे बेटा, लेट हो गए। अब यहां पर देखो लिंग निर्धारण कैसे हो रहा है, यहां पर देखो एक वो बनाया गया है सेक्स इंडेक्स। क्या बनाया गया भाई, sex index, sex index ratio, दो चीजों का अनुपात होगा ये, एक्स गुणसूत्र की संख्या और नीचे आएगी अलिंग गुणसूत्रों के सेट्स की संख्या, इन दोनों के रेशियो के हिसाब से लिंग निर्धारण होगा। लेकिन आज लेट हो गए हैं, कल इसको आगे ले लेंगे बेटा, दोबारा समझा देंगे। और मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा, बेहतरीन।
बारह बारह बारह।
हम्म हाँ जी, समझ में आ गया होगा बेटा। इसके बाद में केवल एक ये जो है ना कल हो जाएगा, ज्यादा नहीं, दस पंद्रह मिनट का। उसके बाद में एक म्यूटेशन और पढ़ाना आपको, उत्परिवर्तन, ठीक है। उसके बाद के जो है ना बेटा ट्रांसक्रिप्शन ये आपके जेनेटिक कोड, ये हमने बना के उधर डाल दिया बेटा, उधर बना के उसमें डाल दिया, इसलिए दो दिन के अंदर या लास्ट दो ढाई दिन में मतलब खत्म हो जाएगी। उसके बाद एग्रीकल्चर शुरू करेंगे बेटा, प्योर एग्रीकल्चर, ठीक है। तो सबको समझ में आ गया। देखो बच्चों ने लिखा फुल पीएसए, बहुत बढ़िया बेटा, अच्छा लगा मुझे, ये वर्ड मुझे बहुत पसंद है। कोई ये लिखे ना भाई मुझे पूरा समझ में आ गया, ये बहुत पसंद है, लेकिन इससे भी ज्यादा पसंद है कोई ये कहे कि मेरे को समझ में नहीं आया। चुटकुला सुना दो, अभी चुटकुला कहाँ बेटा, साढ़े पाँच, अभी मैं क्या कि वो छह बजे वाला टेस्ट डालना बेटा, प्री पीजी का टेस्ट डालना है, बच्चे इंतजार कर रहे हैं इसलिए उसमें लेट हो जाएंगे, नहीं तो मैं आधा घंटा और ही पढ़ा देता, लेकिन वो टेस्ट डालना है, कई सारे काम होते हैं बेटा, अभी बहुत काम है। अब अब से लेके साढ़े सात तक बिल्कुल यूं चलेगा, यूं एक सेकंड का भी टाइम नहीं है। मतलब सच्ची बता रहा हूँ, खाना जो है ना, खाना भगवान की कसम का कह रहा हूँ, इधर काम कर रहा होता हूँ और मेघना दीदी या मोनू है ना, मोना, वो मुंह में एक एक जो है ना यूं खिलाती रहती है, मैं काम करता था मैं खाता रहता हूँ, वो ऐसे खाता हूँ, फिर वो यूं करके वापस देती है, तब जाके बेटा परफेक्ट कर पाते हैं शाम तक। मतलब खाना भी बेटियां खिलाती है, लाके मुंह में देती रहती है, मैं काम करता रहता हूँ, फिर एक यूं करते। अच्छा, जिन बच्चों ने लाइक नहीं है, मनीष बारूपाल जी की बात मान के आप लाइक कर दे। अब ये टाइम रहेगा सच्ची में, अब मतलब खाना भी बच्चियां खिलाएंगी, मतलब बेटी खिलाएंगी दोनों, है ना, और मैं अपना काम करूंगा, तब जाके फिर साढ़े सात बजे हम यहाँ बैठ पाएंगे, अदरवाइज नहीं बैठ पाते, क्योंकि दो टेस्ट डालने हैं, कई सारे करेक्शंस होते हैं, कई सारे अभी वो बनाने हैं, वीडियोज वगैरह बनाने होते हैं, कई सारे जो है ना वो बर्थडे के बनाने होते हैं, इसलिए बहुत काम होता है। ठीक है बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का इतना सहयोग, इतना प्रेम, इतना स्नेह के लिए। और अभी शाम को साढ़े सात बजे फिर मिलने वाले हैं धमाकेदार कार्यक्रम के साथ। सिक्स सेवन नंबर का एपिसोड आएगा, सड़सठ नंबर का rajdhani founda Brain Dangal का। उससे पहले दोनों टेस्ट आपको देने हैं, दोनों टेस्ट देने बेटा, हर हालत में बढ़िया करना है। आज जनरल एग्रीकल्चर आएगी, उसमें भी किधर प्री पीजी वाले में भी, प्री पीजी में भी आपका टेस्ट होगा आज। मुकेश नील भाई जय राजधानी बेटा, तो आज दोनों टेस्ट देने बेटा, दोनों में टॉप करना है, जबरदस्त करना है, करते रहना है, बहुत तगड़ा रिजल्ट आएगा तुम्हारा। लोग देखते रह जाएंगे, आसपास के लोग देखेंगे भाई क्या कर डाला इन्होंने, ये कहाँ पढ़ लिया इतना। इसलिए टेस्ट बहुत जरूरी है, टेस्ट देते रहो, पढ़ते रहो, अच्छा करते रहो। और अभी डाल दिए मैंने थोड़ा मोटा मोटा, उसको और देख लो किसको, अभी तो टाइम है ना, डेढ़ घंटा है, तो थोड़ा केमिकल बॉन्डिंग को इनको आती है आपको, थोड़ा सा और उनको दोहरा लो। तब तक के लिए जय हिंद जय राजधानी, नमस्कार, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहेगुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।